दोस्तों, आज आप सुनेंगे सुरेंद्र मोहन पाठक के बहुत ही नायाब उपन्यास स्कैंडल पॉइंट का दूसरा भाग। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल पर इसका पहला भाग नहीं सुना है तो उसे सुनने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करें। तो आइए बिना देरी किए शुरू करते हैं स्कैंडल पॉइंट नॉवल का दूसरा भाग। कृपा राम को पीछे छोड़कर जब सुनील स्कैंडल पॉइंट के घर से बाहर निकला तो पिछवाड़े के करीब वो ठिठक गया। उसने नोट किया कि दरवाजे पर भीतर से चढ़ाई जा सकने वाली वैसी कोई चिटखनी फिट नहीं थी जैसी उसने सामने के दरवाजे पर देखी थी। यानी कि उस दरवाजे से भीतर दाखिल होने के लिए उसके बिल्ट इन लॉक की चाबी पास में होना ही काफ़ी था। चिटखनी लगी होने पर जैसे सामने का दरवाज़ा चाबी उपलब्ध होने के बाद भी बाहर से नहीं खोला जा सकता था, वैसा यहाँ पर कोई अड़ंगा नहीं था। वापसी में वो पगडंडी वाले रास्ते से निकला, जो आगे जाकर सड़क से मिलता था। फिर वो वापस पंचधारा पहुँचा। अर्जुन उसे कार में ही बैठा मिला। सुनील को देखकर वो कार से बाहर निकला और सुनील ने उससे पूछा, रिपोर्ट हो गई? जी हाँ बॉस, हो गई। अभी इधर से जो जीप गई थी, उसमें कौन सा इंस्पेक्टर था? क्या तूने देखा था? सुनील ने पूछा। बिल्कुल देखा था गुरुजी, वो इंस्पेक्टर प्रभुदयाल ही था। साथ में तीन पुलिस वाले और भी थे। अच्छा ठीक है, वो जो दूसरा जमूरा था, होंडा अकॉर्ड वाला, यानी बादल बिजवाल, वो अभी फार्म पर ही है या वापस चला गया? उसका तो पता नहीं गुरुजी, मैं अपने काम में बिज़ी था, इसलिए मैंने उस बात पर ध्यान नहीं दिया। अच्छा ये तो बताइए कि सोलर पॉइंट पर क्या हुआ? सुनील ने संक्षेप में उसे सारी बातें बताई। सुनकर अर्जुन बोला, कांटी, यानी सेलर का औज़ार? आपने बताया था ना गुरुजी कि वो जमूरा जो है बादल बिजवाल, वो शिपिंग मैग्नेट मणिशंकर बिजवाल की औलाद है? तो फिर जिसका फैमिली ट्रेड जहाज़ रानी यानी शिपिंग हो, उसके लिए ऐसा औज़ार मुहैया कर लेना और फिर उसे बतौर आलाय कत्ल इस्तेमाल करना क्या मुश्किल काम रहा होगा? ये तो ऐसा लग रहा है गुरुजी जैसे कि केस हल हो ही गया है। अबे ओए, इतनी लंबी लंबी मत छोड़, तू सप्लीमेंट्री रिपोर्ट तैयार करके ऑफ़िस में डिक्टेट करा, मैं अभी आता हूँ, सुनील ने कहा। फिर वो वापस निगम फार्म चला गया। बंगले के पोर्टिको में उसे होंडा अकॉर्ड खड़ी नहीं दिखाई दी। पिछली बार की ही तरह इस बार भी उसकी मुलाकात स्वरूपा निगम से ही हुई। सुनील ने उससे कहा, मैं आपको दोबारा डिस्टर्ब करने के लिए शर्मिंदा हूँ, लेकिन आपके अंकल के घर से ताल्लुक़ रखती कुछ ऐसी बातें सामने आई हैं जिनका जवाब अभी तक हमें मिला नहीं है, लेकिन उनके जवाब मैं आपसे जानना चाहता हूँ। जी पूछिए, आप क्या पूछना चाहते हैं? स्वरूपा निगम ने कहा। देखिए मैम, एक बात तो ये है कि कातिल इमारत में दाखिल कैसे हुआ। आपने मुझे बताया था कि कल शाम जब आपके अंकल ने अपने ओवरनाइट स्टे के लिए सोलर पॉइंट का रुख किया था तो आप उनके साथ चली थी। ज़रा मेहरबानी करके ये बताइए कि उस वक्त आप लोग इमारत में दाखिल कैसे हुए थे? हम लोग सामने के दरवाजे से अंदर गए थे। दरवाजे का ताला खो चाबी किसके पास थी? अंकल के पास थी। फ्रंट डोर की चाबी हमेशा उनके चाबियों के गुच्छे में रहती थी। क्या वो चाबी एक ही है?
जी नहीं, चाबियां तो दो हैं, लेकिन वो दोनों चाबियां उन्हीं के पास होती थीं। आपने कहा कि एक चाबी की रिंग में होती थी, तो दूसरी कहाँ रहती थी? दूसरी भी की रिंग में ही रहती थी मिस्टर सुनील। शादी से पहले जब कभी मैं वहाँ रहने के लिए जाती थी तो की रिंग से निकालकर एक चाबी वो मुझे दे दिया करते, जो मैं वहाँ से लौटते वक्त उन्हें वापस कर देती थी। उस वक्त वैसे आप कहाँ रहती थी? जी हॉस्टल में, चेन्नई में, जहाँ मैं पढ़ती थी। मैं सिर्फ छुट्टियों में ही अंकल के पास आया करती थी। अच्छा, उन दोनों चाबियों के अलावा कोई तीसरी चाबी भी थी? सुनील ने पूछा। जी नहीं थी। ठीक है, तो फिर कल शाम जब आपके अंकल ने गुच्छे की एक चाबी से फ्रंट दरवाज़ा खोला, उसके बाद फिर गुच्छे का क्या किया था? वापस अपनी जेब में रख लिया था, और क्या करते, स्वरूपा ने कहा। और वहां से लौटते वक्त पिछले दरवाजे की एक चाबी आप अपने साथ ले आई थी, ताकि अगली सुबह जब आप वहां जाती तो आपको अंदर जाने के लिए अंकल को जगाना नहीं पड़ता। जी हाँ, ऐसा ही हुआ था, स्वरूपा ने कहा। तो कल शाम यहाँ लौटने के बाद आपने उस चाबी को कहाँ रखा था? जी, अपने राइटिंग डेस्क पर एक खाने में, पिजन होल में। क्या आज सुबह वो चाबी आपको अपनी जगह पर मिली थी? जी हाँ। क्या ऐसा हो सकता था मिसेस स्वरूपा कि कल शाम को चाबी वहाँ रखने और आज सुबह वहाँ से उठाने के बीच के समय में वहाँ से उसे किसी और ने उठा लिया हो और फिर वापस रख दिया हो? ऐसा भला कैसे हो सकता है मिस्टर सुनील? और ऐसा करता तो कौन करता, घर में तो कोई था ही नहीं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि मेरे हस्बैंड तो बाहर गए हुए हैं। कल रात नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक मैं अपने राइटिंग डेस्क पर बैठी चिट्ठियां वगैरह लिख रही थी। उस वक्त चाबी मेरी आंखों के सामने ही मौजूद। रात को जब सोने जाने के लिए मैंने बंगले को लॉक किया तब तक भी चाबी वहीं पर थी। रात को कोई ताले तोड़कर ज़बरदस्ती अगर घर में घुस आता तो उस चाबी तक पहुंच सकता था, वरना नहीं। और अगर किसी ने ऐसा कुछ किया होता तो वो बात मेरे नोटिस में ज़रूर आई होती, है कि नहीं? आई सी। वैसे मिसेस स्वरूपा, सोलर पॉइंट पर पिछवाड़े के दरवाजे का ताला मैंने देखा था कि उतना आधुनिक नहीं था जितना कि सामने वाला ऑटोमेटिक लॉक था। ऐसे तालों में अपनी किस्म के और तालों की चाबियां भी लग जाती हैं। इस बारे में आपका क्या ख्याल है? लग जाती होंगी मिस्टर सुनील, लेकिन उस ताले में नहीं लगती। और ये बात मैं पूरे यकीन से इसलिए कह सकती हूँ क्योंकि कुछ अरसा पहले और तालों की कोई चाबी उसमें लगाने की कोशिश की गई थी जो सफल नहीं हुई थी। और ऐसी ज़रूरत क्यों आ पड़ी थी कि उस ताले में दूसरे ताले की चाबी लगाई जाए? सुनील ने अगला सवाल किया। स्वरूपा निगम ने बताया, अंकल के यहाँ आकर हमारे साथ रहना शुरू करने के एक डेढ़ महीने पहले की ये बात है। हाउस कीपर सरस्वती को मिली हुई पिछले दरवाजे की चाबी उससे कहीं खो गई थी। उस दिन अंकल सुबह से ही राजनगर गए हुए थे और उनकी गैर हाजिरी में सरस्वती कुछ शॉपिंग करने के लिए झेरी गई थी। वहां से लौटने पर उसने पाया कि चाबी उसके बैग में नहीं थी। वो कहती है कि वो उल्टे पांव झेरी वापस गई थी और उसने उन सारी जगहों का फिर से चक्कर लगाया था जहां से उसने शॉपिंग की थी और जहां पर चाबी गिरी हो सकती, लेकिन वो चाबी उसे नहीं मिली थी। इस कारण उसे अंकल के वापस लौटने तक बाहर ही बैठे रहना पड़ा था। उस वक्त अंकल ने उस ताले में वहां जितनी भी चाबियां मौजूद थीं वो सारी आजमाई थीं, लेकिन वो किसी से नहीं खुला था। आखिरकार झेरी से कारीगर बुलवाकर नई चाबी बनवाई। ओह, तब तो इसका मतलब ये हुआ मैम कि या तो वो दरवाज़ा बेध्यानी में आपके अंकल से ही खुला रह गया होगा या फिर उन्होंने सोचा होगा कि ऊपर सोने के लिए जाने के वक्त उसे बंद कर देंगे, लेकिन फिर शायद भूल गए होंगे। स्वरूपा निगम ने मजबूत स्वर में कहा, जी नहीं, सामने का दरवाज़ा किसी भी तरह से खुला रह जाने का कोई मतलब ही नहीं था। जब तक अंकल वहां रहते थे तो उनको आदत थी कि सूरज छुपते ही वो दरवाज़ा लॉक कर दिया करते थे। तो फिर ऐसा कैसे हुआ होगा भला? एंट्री के दोनों दरवाजे बंद थे, ग्राउंड फ्लोर की सारी खिड़कियां मजबूती से अंदर से बंद थीं, लेकिन फिर भी कोई तो अंदर घुसने में कामयाब हो ही गया ना। तो आपको क्या लगता है कि ऐसा कैसे हुआ होगा? सुनील ने पूछा। स्वरूपा कुछ देर सोचती रही, फिर उसने कंधे उचका दिए। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आता। अच्छा ये बताइए मैम कि क्या आपके अंकल वहाँ कोई कीमती सामान रखते थे, जेवर या कैश वगैरह? जी ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन ऐसी कोई संभावना मुझे लगती नहीं है। जब वो यहाँ रहने के लिए आए थे तो अपना सारा सामान साथ लेकर ही आए थे। पीछे उन्होंने बस फर्नीचर, बर्तन भांडे, किताबें, कागजात वगैरह ही छोड़े थे। अच्छा ये बताइए कि क्या कल रात ऐसा कोई कीमती सामान था जिसे वो वापस अपने साथ ले गए हों? जी मुझे तो नहीं लगता, वो बस एक छोटा सा सूटकेस साथ लेकर गए थे जिसको मैंने खुद पैक किया। क्या आपके अंकल जेब में काफ़ी नगद पैसा रखा करते थे? सुनील ने अगला सवाल। जी दो तीन हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं रखते। वो अपनी सारी पेमेंट्स चेक से ही करते थे, इसलिए उनको अपने पास ज़्यादा कैश रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। राजनगर के अपने बैंक से मेरे पति की मार्फत जब वो कोई चेक कैश कराते थे तो वो बस कुछ हज़ार रुपये का ही होता था, और वो भी कभी कभार। सुनील ने एक ठंडी सांस ली और बोला, अच्छा ये बताइए कि क्या आपके अंकल से मिलने जुलने के लिए कोई लोग आते थे? जी नहीं, कभी कभार ही कोई आता था, और जो आता था अंकल उसे परहेज ही करते थे। बादल बिजवाल को याद करते हुए सुनील ने राजनगर शब्द पर खास जोर देते हुए पूछा, पंचधारा से ही नहीं तो झेरी से या राजनगर से तो कोई आता होगा? वैसे बाय द वे राजनगर से कब से कोई मेहमान नहीं आया? स्वरूपा निगम ने सपाट शब्दों में कहा, आज ही आया था। क्या ये आपके पति का कोई परिचित है? फैमिली फ्रेंड है, मिस्टर बिजवाल। मिस्टर बिजवाल, वो जो शिपिंग के प्रोफेशन में है, जो शिपिंग मैग्नेट कहलाते हैं वो? जी नहीं, उनका बेटा बादल बिजवाल। वो कभी कभी यहाँ पर नेचर एंजॉय करने और टेनिस खेलने आता है। क्या आपके यहाँ टेनिस कोर्ट भी है? कौन खेलता है उसके साथ? सुनील ने पूछा। मैं ही खेलती हूँ। मेरे पति को तो ना टेनिस का शौक है और ना ही टेनिस खेलना उनके। इतना कहते कहते स्वरूपा अचानक खामोश हो। आप कुछ कहने जा रही थी मैम? जी कुछ नहीं, मैं जानता हूँ कि आप ये कहने जा रही थी कि टेनिस खेलना उनके बस की बात नहीं था। ठीक कहा ना मैंने? मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहती मिस्टर सुनील। अच्छा ठीक है, तो मैं अपने पुराने सवाल पर वापस आता हूँ। तो बहरहाल आज क्योंकि मिस्टर निगम यहाँ नहीं है, इसलिए आप ही मिस्टर बिजवाल के साथ टेनिस खेल रही थी। जी नहीं, मैं टेनिस नहीं खेल रही थी। मेरे अंकल की डेथ हो गई है और आपको लगता है कि मैं टेनिस खेलूंगी? ओह, I am sorry. वैसे मिस्टर बादल अभी हैं या चले गए? जी, वो जा चुका है। अच्छा ये बताइए मैम कि मिस्टर राजवंशी कभी झेरी या राजनगर जाते थे तो क्या अकेले जाते थे? वो तो जाते ही कहाँ थे मिस्टर सुनील। कभी कोई बहुत ही ज़्यादा सख्त ना टाली जा सकने वाली ज़रूरत पड़ जाए तो ही जाते थे, जैसे कि हाउस कीपर के चाबी खो जाने पर झेरी से तालों के कारीगर को बुलाने गए थे। ठीक है, समझा, लेकिन क्या जब जाते थे तो अकेले जाते थे? देखिए मिस्टर सुनील, ये सब उनके मूड पर डिपेंड करता था। कभी यहाँ आकर मेरे हस्बैंड को कार पर ले चलने को कह देते थे या फिर खुद जाने की जगह उन्हीं को चले जाने को भी कह देते थे, लेकिन ऐसा बहुत ही कम होता। आई सी। ये बताइए मैम कि परसों आपके हस्बैंड के राजनगर के लिए निकलने और कल मिस्टर राजवंशी के ओवरनाइट सोलर पॉइंट पर जाकर रहने में क्या कोई आपसी रिश्ता हो सकता है? सुरूपा एकदम से अचकचा गई। क्या? You are talking nonsense mister Sunil. देखिए, मैं आपसे ये इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि ये सवाल अभी भी मुंह बाए सामने खड़ा है कि कल मिस्टर राजवंशी स्कैंडल पॉइंट क्यों गए थे, और यकीन जानिए इसी सवाल के जवाब में इस बात का भी जवाब छिपा है कि उनका कत्ल किसने किया और क्यों किया। कातिल ये बात कैसे जानता था कि पिछली रात आपके अंकल सोलर पॉइंट पर तन्हा पाए जाने वाले थे। देखिए मिस्टर सुनील, जब आप पहली बार यहाँ आए थे तो अपना परिचय देते वक्त आपने बड़े ही गर्व से कहा था कि आप खोजी पत्रकार हैं, तो फिर कीजिए खोज और लगाइए पता। सुनील बड़े ही दृढ़ स्वर में बोला, लगाऊंगा और लगा कर रहूंगा, हमेशा की तरह। सुरूपा ने गहरी नजरों से उसकी तरफ देखते हुए कहा, क्या एक सवाल मैं आपसे पूछ सकती हूँ मिस्टर सुनील? जी हाँ, शौक से पूछिए। क्या पुलिस कातिल होने का शक मेरे ऊपर भी कर सकती है? आपके दिमाग में यह ख्याल कैसे आया मैम? आप ही की थ्योरी सुनने के बाद मिस्टर सुनील। अभी आपने खुद ही तो कहा कि जिस किसी को भी अंकल की पिछली रात सोलर पॉइंट पर तन्हा मौजूदगी की खबर थी वो ही कातिल हो सकता है, तो ये खबर तो सिर्फ मुझे थी, तो क्या मैं कातिल हूँ? इससे पहले कि सुनील कुछ कहता, दरवाजे की कॉल बेल बजी। सुनील अचानक उठ खड़ा हुआ और बोला, आपके सहयोग के लिए धन्यवाद मैम, मैं अब चलता हूँ। सुनील बंगले से बाहर निकल गया। सामने के फाटक से इंस्पेक्टर प्रभुदयाल अंदर दाखिल हो रहा था और आधा रास्ता पार भी कर चुका था। उसे देखते ही उसने कहा, रुक जाओ सुनील, इधर आओ। सुनील उसके सामने जा खड़ा हुआ। तुम कभी भी टिक के नहीं बैठ सकते ना? तुम्हारे जैसे जो बाकी अखबार वाले हैं उन लोगों के पास खबर आती है, लेकिन तुम खुद लपक कर खबर के पास जा पहुंचते हो और पहुंचते क्या हो, उसके गले पड़ जाते हो। कभी तो यह नौटंकी बंद कर दिया करो। मैंने आपको पहचाना नहीं जनाब। सुनील ने बड़े ही आराम से, क्या? अब ये क्या बकवास है बे? आपका फेस तो फेमिलियर लग रहा है, लेकिन याद नहीं आ रहा कहाँ देखा है। प्रभुदयाल गुस्से से आग बबूला होकर चिल्लाया, गिरफ्तार कर लूंगा मैं तुमको, समझ लेना। गिरफ्तार कर लेंगे माई बाप, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि मैंने आपको पहचाना नहीं। ये तो सरासर नाइंसाफी है हुजूर, पुलिस वाला होने का नाजायज फायदा उठा रहे हैं आप। तुम अपनी बकवास बंद करते हो या नहीं? मुझे ये नहीं समझ में आता कि पुलिस से पहले तुम साले मौकाए वारदात पर पहुंच कैसे जाते हो हर बार।
अरे हुजूर, ये मौका वारदात थोड़ा ही है। सोलर पॉइंट पर भी तुम मौजूद थे कि नहीं? था हुजूर, लेकिन पुलिस से पहले थोड़ा ही मौजूद था। अगर आप अपनी लोकल चौकी के स्टाफ को पुलिस नहीं मानते तो फिर बात दूसरी है। और वैसे भी अगर मैं वहां मौजूद होता भी तो क्या करता? क्या लाश चुरा के ले जाता? देखो रिपोर्टर साहब, तुम्हारी ये हरकतें ना मुझे कतई पसंद नहीं है। I am not happy with you, inspector ने कहा। सुनील ने बड़े ही मजे से जवाब दिया, you don't have to be sir, I am not your wife, I am not your domestic servant, I am not Kripa Ram. जुबान दराजी तो काफ़ी अच्छी कर लेते हो तुम। अरे और मुझे आता ही क्या है हुजूर, तुम्हारी ये हरकतें ना एक दिन तुम्हें ऐसा फिट करेंगी कि देख लेना सुनील। अट्ठासी बार आप ये वार्निंग मुझे दे चुके हैं इंस्पेक्टर साहब, लेकिन अभी तक तो खैरियत है। ऊपर वाले ने चाहा तो वार्निंग्स की डबल सेंचुरी होने तक भी खैरियत ही रहेगी। प्रभु दयाल ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई और फिर पैर पटकता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। अरे बंदा नवाज, गरीब परवर, ये तो बताते जाइए कि केस के बारे में आपका एक्सपर्ट ओपिनियन क्या है। प्रभु दयाल उसकी बात अनसुनी करके आगे बढ़ता रहा। अरे sir, public has right to know, उसके लिए पुलिस हेडक्वार्टर जाओ और जो जानकारी चाहिए प्रेस रूम से ले लो। अरे माई बाप, जब जानकारी का सुपर बाजार मेरे सामने है तो मैं रिटेल शॉप पर क्यों जाऊं भला। लेकिन प्रभु दयाल उसकी बात पर कोई ध्यान दिए बिना अंदर चला गया। सुनील सीटी बजाता हुआ बाहर निकला और रमाकांत के कॉटेज में पहुंचा। अर्जुन को उसने राजनगर ब्लास्ट के ऑफिस में भेज दिया था ताकि वो अपनी खींची गई तस्वीरें छपने के लिए तैयार कर ले और कॉपीराइटर द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट को चेक कर ले। फिर सुनील ने रमाकांत को सारी बातें तफसील से बताईं। सुनने के बाद दोनों थोड़ी देर अपने अपने विचारों में खोए बैठे रहे। फिर सुनील ने कहा, एक बात समझ में नहीं आई भापा जी, अपने पहले फेरे पर मैंने Scandal Point के अहाते का बारीकी से मुआयना किया था। वहां किसी भी तरह के वाहन के कोई हालिया निशान नहीं थे। बाद में मुर्दा गाड़ी की तरह इस्तेमाल की गई एम्बुलेंस के पहुंचने से बने होंगे और पुलिस की जीप से बने होंगे, लेकिन पहले नहीं थे। तो सवाल ये है कि कातिल वहां तक पहुंचा कैसे होगा? अरे भाई, जाहिर है कि पांव पांव गया होगा, रमाकांत ने कहा। और लौटा कैसे होगा भापा जी? वो भी पांव पांव। और कैसे? कहाँ लौटा होगा वो? जहां से आया था। और आया कहाँ से था? अरे ये क्या पहेलियां बुझा रहा है तू सुनील, रमाकांत ने थोड़ा उलझे स्वर में कहा। देखो भापा जी, आलाए कत्ल में जो खासियत है वो कातिल का रिश्ता बंदरगाह से जोड़ती है। कांटी जो होती है वो सेलर्स का औजार होती है और सेलर्स होते हैं बंदरगाह पर। और पंचधारा से जो सबसे करीबी बंदरगाह है वो पिछहत्तर किलोमीटर दूर राजनगर में है। रमाकांत ने कुछ सोचते हुए कहा, तो तू ये कहना चाहता है कि कातिल कोई सेलर था जो कि राजनगर बंदरगाह से वहां पहुंचा था? या तो वो सेलर था वड्डे भापा जी, या फिर जहाज रानी के कारोबार से ताल्लुक रखता कोई आदमी था। तो तेरा मतलब ये है कि कातिल राजनगर बंदरगाह से चलकर सोलर पॉइंट तक पहुंचा था। अरे राजनगर से चलकर नहीं, झेरी तक तो बस आती है। पंचधारा सड़क के रास्ते दस किलोमीटर है। अगर पगडंडी पकड़ी जाए तो छह किलोमीटर से ज़्यादा नहीं है। सेलर जैसी मेहनत करने का आदि कोई आदमी इतनी दूरी आराम से पैदल चल सकता था। लेकिन ये मत भूल सुनील कि उसको ये काम दो बार करना था, पहले जाती बार और फिर लौटती बार। हाँ, लौटती बार तो यकीनन उसे पैदल ही आना होगा, क्योंकि आधी रात को पंचधारा से इधर आने के लिए कोई ऑटो वगैरह नहीं मिलता है। लेकिन जाती बार तो मिलता है। झेरी से देर रात उधर जाने वाला ऑटो वापसी का भी किराया चार्ज कर लेता है, लेकिन जाने के लिए मना नहीं करता है। एग्जैक्टली, मैं यही कहना चाह रहा था रमाकांत। कल देर रात झेरी बस अड्डे से कोई ऑटो वाला अगर डबल किराया भरने वाला कोई पैसेंजर पंचधारा लेकर गया होगा तो वो इतनी जल्दी उसे भूला नहीं होगा। लेकिन ये भी तो हो सकता है सुनील कि कातिल लौटा भी उसी ऑटो वाले के साथ हो। नहीं रमाकांत, मेरे ख्याल से कातिल कत्ल का इरादा घर से ही बनाकर आया था, तो ऐसा आदमी ऑटो वाले की सूरत में अपना कोई गवाह भला क्यों बनाएगा? अपनी करतूत को इस तरह से पब्लिश भला क्यों करेगा? क्योंकि अगर वो ऑटो का इंतजार करता छोड़कर जाता तो ऑटो ड्राइवर को ये उत्सुकता हो सकती थी कि वो आदमी उस सुस्त छोटे से गांव में आगे कहाँ गया होगा। तो इस मामले में मुझे तुम्हारी थोड़ी मदद चाहिए रमाकांत। मैं चाहता हूँ कि तुम उस ऑटो वाले की तलाश करवाओ। मेरे ख्याल से अपने किसी आदमी को इस काम पर लगा दो। मेरे ख्याल से जौहरी इसके लिए ठीक रहेगा, क्योंकि अगर कातिल राजनगर से झेरी गया था तो इस बात की पूरी संभावना है कि वो रात को ही राजनगर वापस लौटा होगा। कत्ल का टाइम बताया जा रहा है रात को दस बजे से दो बजे के बीच। झेरी से कहीं के लिए भी बस सर्विस रात को दस बजे तक ही होती है। कातिल ने मौका वारदात पर पहुंचते ही अपने काम को अंजाम दे दिया होगा और पगडंडी वाले शॉर्टकट से वापस लौटा होगा, लेकिन तब भी उसे लौटने में ग्यारह सवा ग्यारह जरूर बज गए होंगे। इतनी रात गए यहाँ से राजनगर लौटने का एक ही जरिया है, वो है टैक्सी, जो या तो बस स्टैंड से मिलती है या फिर होटल लेक व्यू के टैक्सी स्टैंड से। तो किसी ऐसे टैक्सी ड्राइवर को लोकेट कर लेना बहुत ही आसान काम होगा जो आधी रात के करीब एक इकलौते पैसेंजर को झेरी से राजनगर लेकर गया होगा। ठीक है, मैं जौहरी को बुलाकर इस काम पर लगा देता हूँ। अब ये बोल, क्या पिएगा? कुछ नहीं, मुझे फौरन राजनगर पहुंचना है और वहां जाकर मुकेश निगम से मिलना है, इससे पहले कि वो अपनी बीवी से नोट्स एक्सचेंज कर पाए। इतना कहकर सुनील बाहर निकल गया। होटल पैनोरामा राजनगर में सेंट्रल पार्क के करीब के इलाके में एक मध्यम वर्गीय होटल था। सुनील होटल के रिसेप्शन पर पहुंचा और वहां मौजूद आदमी से वहां के मैनेजर से मिलने के लिए कहा। वो आदमी बोला, जी फरमाइए, मैं ही मैनेजर हूँ। मेरा नाम सुनील चक्रवर्ती है मैनेजर साहब। मैं ब्लास्ट का चीफ रिपोर्टर हूँ। आपके होटल में एक मिस्टर मुकेश निगम ठहरे हुए हैं, मुझे उनसे मिलना है। जी मिस्टर निगम तो इस वक्त यहाँ नहीं है। क्या वो चेकआउट कर गए? जी नहीं, परसों से यहीं हैं। आज सुबह सवेरे ही तारकपुर के लिए निकल गए थे। उन्होंने कहा था कि उनको किसी अपॉइंटमेंट के लिए साढ़े नौ बजे वहां पहुंचना था। तारकपुर में कहाँ गए हैं वो?
सुनील ने सवाल किया। जी वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन तारकपुर एक छोटी सी जगह है और वहाँ पर ढंग का एक ही होटल है, होटल हिल साइड। अगर मिस्टर निगम को वहाँ ठहरना पड़ा तो यकीनन वहीं ठहरेंगे। हिल साइड का मालिक मेरा दोस्त है, आप कहें तो फ़ोन करके पता करूं? अरे वाह, नेकी और पूछ पूछ, प्लीज़ पता करके मुझे बताइए, सुनील ने कहा। मैनेजर ने फ़ोन किया और पता चला कि निगम ने अपने एक क्लाइंट के साथ वहीं किया था, लेकिन उसने वहाँ चेक इन नहीं किया था क्योंकि शाम तक उसका वहाँ से कूच कर जाने का इरादा था। सुनील ने कहा, तो इसका मतलब है कि अगर मिस्टर निगम ने अभी यहाँ से चेकआउट नहीं किया है तो वो लौट कर यहीं पर आएंगे। जब वो लौटें तो प्लीज़ मुझे खबर कर दीजिएगा, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। वैसे एक बात और बताइए मैनेजर साहब, यहाँ आकर अपने बिजनेस के काम से जाने के लिए मिस्टर निगम ट्रांसपोर्ट का क्या ज़रिया इस्तेमाल करते हैं? क्या वो टैक्सी लेते हैं? जी नहीं मिस्टर सुनील, उनके पास एक फिएट है। नंबर तो मुझे याद नहीं, लेकिन दो रंगी फिएट है, घर से उसी पर आया कर। क्या जब वो आपके होटल में रहते हैं तो उनसे मिलने काफ़ी लोग यहाँ आते हैं? जी नहीं, कोई भी नहीं आता। सिर्फ एक बार एक सफ़ेद बालों वाले बुज़ुर्ग मिस्टर निगम के साथ यहाँ रेस्टोरेंट में लंच के लिए आए थे, उनके अलावा और कोई नहीं। कौन थे वो बुज़ुर्गवार? जी ये तो मुझे नहीं मालूम। अच्छा मैनेजर साहब, क्या आपने कभी कोई ऐसा आदमी उनके साथ देखा है जिसका संबंध शिपिंग बिजनेस से हो या जो कोई सेलर हो? जी नहीं मिस्टर सुनील। ठीक है, थैंक यू. जी मेरा नाम त्रिवेदी है, एम के त्रिवेदी। सुनील उससे विदा लेकर बाहर निकल आया। अगले रोज़ सुबह ब्लास्ट के ऑफिस में सुनील की मुकेश निगम से मुलाकात हुई। वो अपने आप ही अचानक ब्लास्ट के ऑफिस में पहुंच गया था। पंचधारा में उसके बारे में सुनील ने जो कुछ सुना था उसके लिहाज से उसे पचास से ऊपर का होना चाहिए था, लेकिन वो अपने अधपके बालों और सफ़ेद मूछों की वजह से साठ के आसपास का दिखाई दे रहा था। दरमियानी कद काठी का था, लंगड़ा तो नहीं था, लेकिन उसके अंदर आते वक्त सुनील ने नोट किया कि वो अपनी दाईं टांग को थोड़ा घसीट कर चलता था। मुझे पुलिस के पास जाना था, रास्ता इधर से ही था, इसलिए पहले यहाँ चला आया, आते ही उसने कहा। सुनील ने जवाब दिया, so kind of you. Mister Tripathi ने आपको बोला होगा कि मैं आपसे मिलना चाहता था। मिस्टर राजवंशी के बारे में तो खबर लग ही गई होगी आपको। जी हाँ, मुकेश निगम ने जवाब दिया। मैं रात को ही राजनगर वापस नहीं लौट पाया था। दोपहर के बाद तारकपुर से आगे नूरपुर चला गया था। वहाँ काफ़ी रात हो गई, इसलिए वहीं रुकना पड़ा। आज सुबह ही लौटा। होटल से बीवी का मैसेज मिला। मैंने फ़ौरन उसे फ़ोन लगाया तो पता चला कि क्या हो गया था। पता नहीं राजवंशी साहब को क्या सूझी जो सोलर पॉइंट पर पूरी रात रहने के लिए चले गए। अगर मैं घर पर होता तो पहली बात तो उनको जाने ही नहीं देता, लेकिन फिर भी अगर ज़िद करते तो अकेले तो बिल्कुल नहीं जाने देते। आप पंचधारा तो नहीं गए ना अभी? सुनील ने पूछा। जी नहीं, अभी वहाँ जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने अपनी बीवी को समझा दिया है। पोस्टमार्टम के लिए पुलिस वाले लाश को यहाँ लेकर आए हुए हैं।
अगर पोस्टमार्टम आज ही हो गया तो मैं लाश के साथ ही पंचधारा लौटूंगा। इसी सिलसिले में मैं पुलिस के पास जा रहा था। मुझे पता चला है कि कोई इंस्पेक्टर प्रभुदयाल है जो इस केस का इंचार्ज है और वो पुलिस हेडक्वार्टर में मुझे मिलेगा। सुनील मुस्कुराया और बोला, वहां पर वो लोग आपसे और भी बहुत सारे सवाल पूछेंगे। हाँ तो पूछे ना खुशी से, I have nothing to conceal. वैसे आपके चेहरे से मुझे ऐसा लग रहा है मिस्टर सुनील कि आप भी मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं। अगर वाकई ऐसा है तो आप निस्संकोच पूछ सकते हैं, मैं हर बात का सीधा सच्चा जवाब दूंगा। Thank you mister Nigam. तो पहले तो यही बताइए कि आपको क्या लगता है कि इस बात की क्या वजह हो सकती है जो परसों रात राजवंशी साहब को यूं अकेले अचानक सोलर पॉइंट जाने की सूझी? जी मुझे तो कोई वजह नहीं सूझती। कई बार बड़ी उम्र में लोगों को इस तरह की सनक पैदा हो जाती हैं। हो सकता है ऐसी ही कोई सनक उनके दिमाग में भी उठ गई हो। आज से दस साल पहले उन्होंने वो मकान खरीदा था। उससे पहले काफ़ी मुद्दत से वो मकान खाली पड़ा हुआ था। एक तो उसकी सिचुएशन ही ऐसी है कि उसका खरीदार तो क्या किराएदार तक नहीं मिलता था। दूसरे गांव में उसके बारे में अफवाहें फैली हुई थीं कि वो भूतिया मकान था, लेकिन फिर भी राजवंशी साहब ने वो मकान खरीदा और छोटी मोटी मरम्मत कराने के बाद वहां रहना भी शुरू कर दिया। हर किसी के लिए ये बड़ी ही हैरानी की बात थी। अच्छा ये बताइए मिस्टर निगम कि आप कब से वहां रहते हैं? सुनील ने अगला सवाल किया। अरे मैं तो पैदा ही निगम फार्म पर हुआ था, जन्म से ही वहीं रहता आ रहा हूँ। इसीलिए वहाँ मेरे कई लोगों से ऐसे पुराने संबंध हैं जो और लोगों के नहीं हैं। ऐसा ही मेरा एक जानकार राजवंशी साहब के उधर रहना शुरू करने के कोई दो महीने बाद मुझे वहां लेकर गया था। इलाके के प्रधान राजा राम ने और डॉक्टर मानक टाला ने, जिनको मैं बचपन से जानता हूँ, मुझसे कहा था कि रिपुदमन राजवंशी साहब उस इलाके में नए रहने आए हैं और उनको उनकी तन्हाई से निजात दिलाने की कोशिश करना बड़े ही पुण्य का काम होगा। मैं खुद भी काफ़ी इंट्रोवर्ट किस्म का आदमी हूँ और नए लोगों से ताल्लुकात बनाने की इच्छा मुझे कभी नहीं रहती, लेकिन उन लोगों की इस बात को मैं टाल नहीं सका था और इसीलिए उनके साथ सोलर पॉइंट गया था। तब पहली बार रिपुदमन राजवंशी से मेरी मुलाकात हुई थी और पता नहीं कैसे पहली ही मुलाकात में हम दोनों के बीच एक अजीब सी ट्यूनिंग बन गई थी। उनको तन्हाई पसंद थी, लेकिन आगे आने वाले दिनों में मैंने महसूस किया था कि मुझसे मिलकर वो खुश होते थे। वैसे मैं वहाँ कोई बहुत ज़्यादा नहीं आया जाया करता था। शुरुआती दौर में तो खाली उनसे मिलने जाता था। बाद में मेरे जाने की एक और वजह जुड़ गई थी, वो थी स्वरूपा। क्या आपको पता था कि राजवंशी साहब का स्वरूपा से कोई खून का रिश्ता नहीं था? सुनील ने पूछा। जी हाँ, मालूम था। राजवंशी साहब ने खुद बताया था कि वो उनके जिगरी दोस्त की बेटी थी और मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था। और फिर कुछ समय बाद हमारी शादी हो गई थी और स्वरूपा मेरे और राजवंशी साहब के बीच एक मजबूत कॉमन कड़ी बन गई थी। ओह, तो तभी आप उनको आकर अपने साथ रहने के लिए मना पाए थे? सुनील ने पूछा। वो मनुहार असल में डॉक्टर मानक टाला की थी।
राजवंशी साहब समझने लगे थे कि योग ध्यान से या तंत्र मंत्र से वो अपनी मरी हुई पत्नी से संपर्क कर सकते थे और इसी बात से डॉक्टर काफ़ी चिंतित थे। राजवंशी साहब ऐसी बातें सिर्फ डॉक्टर मानकटाला से करते थे और डॉक्टर को ये लग रहा था कि अगर उस रूटीन से उनको रोका ना गया तो एक दिन वो अपना दिमागी संतुलन खो बैठेंगे। तब उन्होंने ही मुझसे कहा था कि कोई ऐसी जुगत निकाली जानी ज़रूरी थी जिससे वो अपनी तन्हा ज़िंदगी से किनारा करके ऐसा लाइफस्टाइल अपना लें जिसमें अलग अलग तरह के लोगों से मिलने जुलने की गुंजाइश रहे। सोलर पॉइंट पर रहते हुए ऐसा संभव नहीं था, इसीलिए डॉक्टर की राय पर अमल करते हुए मैंने जाकर इस बारे में उनसे बात की। पहले तो उन्होंने साफ मना कर दिया, बोले इतनी लंबी साधना के बाद अब बड़ी मुश्किल से तो वो अपनी पत्नी से संपर्क साधने में कामयाब होने ही वाले थे। अब तो उनको ऐसी रूहानी आवाज़ें साफ सुनाई देने लगी थीं जो बताती थीं कि दूसरी दुनिया में उनकी बीवी एकदम खुश थी और उनसे संपर्क बनाने के लिए खुद लालायित थी, लेकिन वहां पर कोई ऐसी विघ्नकारी शक्ति सक्रिय थी जो ऐसा होने नहीं दे रही थी और उनकी हर कोशिश को नाकाम कर रही थी। अरे बाप रे, तौबा तौबा, ऐसी बातें तो कोई ऐसा आदमी ही कर सकता है जिसका भेजा हिल गया हो और जिसका विवेक से नाता टूट चुका हो, सुनील ने हैरानी से कहा। जी हाँ, मैं भी आपकी बात से इत्तफाक रखता हूँ। उनकी ऐसी बातें मुझे भी नॉनसेंस जान पड़ रही थी। मैंने डॉक्टर मानकटाला को बताया तो उन्होंने भी इस बात पर भारी चिंता जताई थी कि कोई कैसे मृत आत्माओं की आवाज़ें सुन सकता था भला। बतौर एक डॉक्टर उन्होंने तो साफ कहा था कि ये किसी गंभीर बीमारी के लक्षण थे और इसीलिए डॉक्टर ने राजवंशी साहब को सोलर पॉइंट से हटाए जाने की और भी जिद की थी। अब आखिरकार उन्होंने जैसे तैसे हमारी बात मान तो ली और रहने के लिए हमारे साथ आ तो गए, लेकिन इस बारे में उनकी सोच ज़रा भी नहीं बदली थी और मुझे लगता है शायद इसी वजह से उन्होंने खड़े पैर चाहे एक रात के लिए ही सही सोलर पॉइंट वापस जाने का फैसला कर लिया। और मेरी गैर हाजिरी में वहां जाने का भी शायद यही कारण होगा कि वो जानते थे कि अगर मैं वहां पर होता तो या तो उनको जाने ही नहीं देता या फिर उनकी हिफाजत का कोई इंतज़ाम करके उनको भेजता। और वैसे भी ये बात तो मैंने भी कभी सपने में भी नहीं सोची थी कि वहाँ उनकी जान को कोई खतरा हो सकता था। मैं तो सिर्फ उनके स्वास्थ्य की वजह से चिंतित था। अच्छा ये बताइए मिस्टर निगम कि क्या आपको इस कत्ल की कोई वजह सूझती है? जी नहीं, मुझे तो नहीं सूझती। क्या आपको राजवंशी साहब की माली हैसियत का कोई अंदाज़ा है? जी नहीं। लेकिन आप उनके चेक तो कैश कराया करते थे? हाँ कराता था, लेकिन चेक कैश कराने से टोटल कैश पोजीशन का पता थोड़े ही लग जाता है और फिर माली हैसियत सिर्फ बैंक बैलेंस से ही थोड़ी बनती है। उनके बताए बिना मैं कैसे जान सकता था कि उनकी और एसेट्स क्या थीं। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि पैसा तो उनके पास था। चैरिटी के मामले में वो कभी किसी को नाउम्मीद नहीं करते थे और हमारे घर भी फ्री में नहीं रहते थे। हर महीने पैसा अदा किया करते थे। हर पहली तारीख को वो सुरूपा को जो रकम देते थे उसी से घर का सारा खर्चा चल जाता था। और फिर इसके अलावा उन्होंने सुरूपा की शादी पर भी इतना खर्च किया और उसके बाद भी दस लाख की एक एफडी भी उसके नाम करा दी थी। सुनील ने हैरानी से कहा, कमाल है, अपने राजनगर के बैंक अकाउंट से क्या वो चेक हमेशा आपकी मार्फत ही भुनवाया करते थे? जी नहीं, हमेशा नहीं। कई बार मुझे मेरी कार पर बैंक लेकर चलने को कहते थे। ऐसे मौक़ों पर मैं तो बैंक के बाहर कार में बैठा रहता था और वो खुद भीतर जाकर चेक कैश कराया करते। क्या अपने फाइनेंस से संबंधित सारे मामले वो खुद ही हैंडल करते थे? सुनील ने अगला सवाल किया। जी, वो उनके वकील करते थे। राजनगर में शंकर रोड पर अग्रवाल एंड अग्रवाल करके वकीलों की एक फर्म है, जिसके वो क्लाइंट थे। लेकिन ऐसे काम तो चार्टर्ड अकाउंटेंट करते हैं, वकील नहीं, सुनील ने कहा। जी, असल में ये अग्रवाल एंड अग्रवाल काफ़ी बड़ी फर्म है, जहां इंपॉर्टेंट क्लाइंट्स को सर्विसेज का पूरा पैकेज उपलब्ध कराया जाता है। आई सी, आप उनके चेक कैश कराते थे, लेकिन आपकी मिसेज कहती हैं कि वो कभी भी बड़ी रकम के नहीं होते थे। आपने आज तक उनके लिए जो कैश विदड्रॉल किए, उनमें से सबसे बड़ा विदड्रॉल कितनी रकम का था? कुछ देर सोचने के बाद मुकेश निगम ने कहा, एक लाख का। ये रकम कोई खास बड़ी तो नहीं है, लेकिन जो और चेक मैंने कभी कभी उनके लिए कैश कराए हैं, उनके कंपैरिजन में ये काफ़ी बड़ी रकम है। अच्छा, बैंक कौन सा है उनका? जी, Rajnagar urban cooperative bank, link road वाली ब्रांच। पिछली बार रकम कब निकलवाई थी उन्होंने? जी, पिछले शनिवार को। लेकिन शनिवार को तो राजनगर में बैंक जल्दी बंद हो जाते हैं। जी हाँ मिस्टर सुनील, पब्लिक डीलिंग के लिए बारह बजे बंद हो जाते हैं। मैंने ये बात राजवंशी साहब को याद दिलाई थी। जवाब में उन्होंने कहा कि वो रकम बैंक से निकलवाना बहुत ही ज़रूरी था और इसीलिए मैं आंधी तूफान की तरह कार चलाता हुआ क्लोजिंग टाइम से सिर्फ पाँच मिनट पहले बैंक पहुंचा था। तो इसका मतलब अगर आप पाँच मिनट लेट हो जाते तो चेक कैश नहीं होता? सुनील ने पूछा। जी नहीं, संडे को बैंक बंद होते हैं। सोमवार को जनरल इलेक्शंस की वजह से छुट्टी थी, लिहाजा अगर शनिवार को चेक कैश ना हो पाता तो फिर सीधे मंगलवार को ही होता, और तब भी मेरे कराए ना होता, क्योंकि मंगलवार को मेरा अपने बिजनेस टूर पर सुबह सवेरे घर से रवाना होना पहले से ही तय था। ओह, तो इसीलिए आपकी मार्फत शनिवार को चेक कैश कराने की उनकी जिद थी? सुनील ने पूछा। जी हाँ, मेरे पास घर में लाख रुपए होते तो वो रकम मैं उनको दे देता और चेक मंगलवार को कैश करा लेता, क्योंकि राजनगर तो मुझे जाना ही था। लेकिन घर में मेरे पास रेडी कैश के तौर पर आठ दस हज़ार से ज़्यादा रुपए कभी नहीं होते। अच्छा, चेक की रकम जानकर आपको कोई हैरानी नहीं हुई थी मिस्टर निगम? जी हाँ, हैरानी तो हुई थी, बल्कि मेरा दिल ये भी किया था कि उनसे इस बारे में पूछूं, लेकिन उस वक्त वो अच्छे मूड में नहीं थे। बड़े ही पस्त और फिक्रमंद दिखाई दे रहे थे, बल्कि चेक लिखते टाइम तो उनके हाथ कांप रहे थे, इसलिए मैंने चुप रहना ही मुनासिब समझा। उस दिन सुबह जब वो घर से गए थे तो अच्छे भले थे, लेकिन जब लौटे तो उनका मूड इसी तरह से खराब था। घर से कहाँ गए थे वो? सुनील ने पूछा। करीब वाले चौक तक ही गए थे डाकिए का पता करने। डाकिए का पता करने? आपका मतलब है जैसे इस काम के लिए वो रोज सुबह दस बजे सोलर पॉइंट से आया करते थे, वैसे ही आपके फार्म से भी जाते थे? जी हाँ, ये उनका रूटीन था। कहते थे सालों से मेरा यही रूटीन बना हुआ है, सुबह दस बजने को होते थे तो पैर अपने आप ही चौक की तरफ उठ जाते थे। हालांकि चौक वहां से कोई ज़्यादा दूर नहीं था और डाकिया हमारे फार्म पर आकर आसानी से चिट्ठियां डिलीवर कर सकता था। अच्छा, मूड खराब होने की कोई वजह उन्होंने आपको नहीं बताई? सुनील ने अगला सवाल किया। जी नहीं, और मेरे पूछने का तो सवाल ही नहीं था। इतनी छूट तो वो हमें देते ही नहीं थे। ऐसी बातें पूछना उनको अपनी आज़ादी और प्राइवेसी में खलल लगता था। अच्छा ठीक है, ज़रा एक बार चेक की रकम पर वापस लौटते हैं मिस्टर निगम। ये चेक बड़ी रकम का था। क्या उन्होंने इस बारे में कोई हिदायत दी थी कि पेमेंट में वो कौन से नोट चाहते थे? जी नहीं, और जाने की जल्दी में मुझे पूछना भी नहीं याद आया था। लेकिन बैंक से जो भुगतान मिला था वो हज़ार हज़ार के नोटों की नई गड्डी की सूरत में मिला था। घर लौटकर मैंने जब वो रकम उनको सौंपी थी तो ये देखकर उनके चेहरे पर बड़ी ही संतुष्टि के भाव आए थे कि रकम हज़ार के नोटों में थी। अच्छा ये बताइए कि क्या ऐसा हो सकता है कि परसों शाम जब वो सोलर पॉइंट गए तो वो रकम उनके पास ही थी? सुनील ने पूछा। अरे मुझे तो पूरा यकीन है मिस्टर सुनील कि ऐसा ही था। चार दिन में इतनी बड़ी रकम पंचधारा जैसे गांव में वो भला किस चीज़ पर खर्च कर सकते थे? हो सकता है उन्होंने किसी को दान में दिया हो। अरे नहीं सर, अगर उनको दान में किसी को लाख रुपया देना ही होता तो खड़े पैर मुझे राजनगर दौड़ाने की भला क्या ज़रूरत थी। वही बेयरर चेक वो उस आदमी को दे देते जिसे इतना बड़ा चंदा देना था। अब देखिए, वैसे होने को तो कुछ भी हुआ हो सकता है, लेकिन मेरी समझ तो यही कहती है कि वो रकम सोलर पॉइंट पर उनके साथ थी और वही उनके कत्ल का उद्देश्य बनी होगी। थोड़ी देर खामोशी छाई रही, फिर सुनील ने कहा, वो एक अलग मुद्दा है, उस पर अभी हम बाद में आएंगे। अभी हम ये मान के चलते हैं कि सोलर पॉइंट पर वो उस रकम के साथ ही पहुंचे थे। मेरा अगला सवाल ये है कि आपकी बीवी को उन्होंने अपने वहां ओवरनाइट स्टे की वजह ये बताई थी कि वो वहां कोई तांत्रिक अनुष्ठान करना चाहते थे। ये बात आपको कैसे पता चली? जी आपकी बीवी से ही पता चला। मैं उनसे मिल चुका हूँ। अब मेहरबानी करके आप मेरी बात सुनिए। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आपको लगता है कि वो रकम किसी तांत्रिक की फीस हो सकती थी? जैसा कि सभी लोग बता रहे हैं, राजवंशी साहब तंत्र मंत्र में काफ़ी लिप्त थे, तो क्या बड़ी बात है कि इस सिलसिले में वो किसी बड़ी फीस लेने वाले तांत्रिक से मिले हों जो ये दावा करता हो कि वो उनकी स्वर्गवासी पत्नी से उनकी बात करा सकता हो और इस काम की उसकी फीस एक लाख रुपए हो। हो सकता है उस रात उस तांत्रिक को उन्होंने अपने उस अनुष्ठान के लिए चुपचाप वहां बुलाया हुआ हो और क्योंकि उन्हें पता था कि वो आदमी वहां आने वाला है, इसीलिए उन्होंने खुशी खुशी उसके लिए सामने का दरवाज़ा खोला हो और उसके भीतर आ जाने के बाद उसे पीछे से मजबूती से बंद कर दिया हो। क्या आप ये कहना चाहते हैं मिस्टर सुनील कि उस तांत्रिक ने राजवंशी साहब का कत्ल किया होगा? क्यों, ऐसा हो नहीं सकता क्या? सुनील ने पूछा। जी नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? जो रकम उस तांत्रिक को वैसे ही फीस में दक्षिणा में मिलने वाली थी, उसके लिए वो अपने हाथ खून से क्यों रंगेगा भला? ये तो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी का पेट फाड़ देने वाली बात हो गई।
मैं आपकी बात से सहमत हूँ मिस्टर मुकेश निगम, लेकिन सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को कुर्बान करके अगर सोने का अंडा देने वाली बत्तख मिल रही हो तब तो ऐसा किया जा सकता है ना? जी मैं कुछ समझा नहीं, मुकेश निगम ने हैरानी से कहा। जरा इस बात को ऐसे सोचिए, उसने किसी और के कहने पर कत्ल किया जिसने कि उसकी लाख रुपए से भी कई गुना बड़ी फीस भरी। मान लीजिए इतनी बड़ी कि कातिल को राजवंशी साहब से मिलने वाली लाख रुपए की दक्षिणा चिड़िया का चुग्गा दिखाई देने लगी। अब क्या कहते हैं आप? हाँ, ऐसा हो तो सकता है, लेकिन ऐसा कौन करेगा भला? यूं इस तरह से उनका कत्ल कराने की किसको ज़रूरत पड़ी होगी? और फिर वो सेलर वाली बात की क्या अहमियत रह जाएगी उसमें? ये भी तो हो सकता है मिस्टर निगम कि तांत्रिक ने अपनी पहचान छुपाने के लिए सेलर का रूप बनाया हो और इसीलिए सेलर के औजार को आलाए कत्ल बनाया हो कि कत्ल किसी सेलर का कारनामा जान पड़े। हो सकता है राजवंशी साहब का अपने तांत्रिक से ये संपर्क काफ़ी पुराना हो और उन दोनों के बीच ऐसी सीक्रेट मीटिंग्स पहले भी हो चुकी हों। मसलन दो बार जो उन्होंने हाउसकीपर सरस्वती को ज़बरदस्ती छुट्टी पर भेजा, हो सकता है वो उन्होंने ऐसी ही किसी मीटिंग के लिए किया हो। लेकिन ये बात तो सब जानते थे कि वो तंत्र मंत्र में यकीन करते हैं, तो फिर उनको इतनी सीक्रेसी बरतने की क्या ज़रूरत थी? मुकेश निगम ने पूछा। हो सकता है उनका तांत्रिक ऐसा चाहता हो, उसकी ये शर्त हो कि सोलर पॉइंट पर उसके आने के बारे में किसी को खबर ना लगे, तो क्या इसीलिए वो सेलर का रूप बनाकर आता होगा? हाँ, हो सकता है। ओह, फिर तो ये भी हो सकता है मिस्टर सुनील कि पाँच साल पहले जुलाई के महीने में एक बार मुंह अंधेरे मैंने जिस सेलर को सोलर पॉइंट की कच्ची सड़क के करीब देखा था, वो कोई असली सेलर ना हो, वो वही तांत्रिक ही हो। जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है मिस्टर निगम। हे भगवान, ये क्या गोरख धंधा है। राजवंशी साहब सनकी तो लगते थे, लेकिन इतने कर्तव्य थे ये तो मुझे कभी सूझा ही नहीं। अच्छा मिस्टर निगम, जो अभी आपने कहा कि आपने किसी सेलर को देखा था, वो क्या बात है? जी, वो पाँच साल पहले की बात है मिस्टर सुनील। तब एक बार सुबह एकदम सवेरे सवेरे सूरज उगने से भी पहले मैंने सेलर की सफ़ेद वर्दी और सफ़ेद टोपी पहने एक दुबले पतले नौजवान को पंचधारा में देखा था, उस कच्ची सड़क के सिरे पर जो सोलर पॉइंट तक जाती है। वो आदमी आ रहा था या जा रहा था? सुनील ने पूछा। ये तो कहना मुश्किल था। मुझे देखकर वो ठिठक गया था और मुझे वो तभी दिखाई दिया था जब वो ठिठका हुआ खड़ा था। एक पल के लिए हम दोनों की नज़रें मिली थी, फिर वो सिर झुकाए वहां से चला गया था। उसकी याद भी मुझे बस इसलिए रह गई क्योंकि वो सेलर की वर्दी में था और बंदरगाह से इतनी दूर वहां पंचधारा में मेरे ख्याल से किसी सेलर का कोई काम नहीं था। सुनील मन ही मन सोचने लगा, क्या पाँच साल पहले का वो दिन उसी अरसे में पड़ा था जब housekeeper Saraswati Joshi solar point से गैर हाजिर थी? उसने मुकेश निगम से अगला सवाल किया, आपको उसका हुलिया या कोई खास शिनाख्ती निशान याद है?
अरे नहीं, कहाँ से याद होगा, पाँच साल हो गए उस बात को। और वैसे भी उस टाइम काफ़ी अंधेरा था, सूरज उगा ही नहीं था। अगर उसने सेलर की वर्दी ना पहनी होती तो मेरा उसकी तरफ ध्यान तक ना गया होता। क्या तब तक आपकी शादी हो चुकी थी? जी हाँ, एक साल के करीब हो गया था। अच्छा ठीक है, इस बात को एक बार के लिए एक साइड रखते हैं और केस के उस एंगल पर लौटते हैं जिसका इशारा है कि वो रकम ही कत्ल का उद्देश्य थी। अगर वो कत्ल तांत्रिक के जरिए किसी थर्ड पर्सन ने नहीं करवाया था तो उस रकम की खातिर कत्ल पर आमादा हुए कातिल को रकम के बारे में खबर होना ज़रूरी था। अब बताइए वो खबर कैसे हो सकती थी उसे? आपके और आपकी पत्नी के अलावा और कौन जानता था कि मकतूल ने आपके ज़रिए बैंक से वो रकम निकलवाई थी? निगम थोड़ा सस्पेंस भरी आवाज़ में बोला, मिस्टर सुनील, मेरी बीवी भी इस बारे में नहीं जानती थी। मेरे कहने का मतलब है कि मैंने उसे इस बारे में कुछ नहीं बताया था। हाँ, अगर राजवंशी साहब ने खुद बताया हो तो बात अलग है, लेकिन क्या आपकी पत्नी ने आपसे ये सवाल नहीं किया था कि आप इतनी आनन फानन में राजनगर क्यों जा रहे थे? जी नहीं, उसने ऐसा कोई सवाल नहीं किया था। हो सकता है बैंक में आपको किसी ने चेक भुनाते देखा हो और चेक पर मरने वाले के साइन पहचान लिए हों। देखिए मिस्टर सुनील, ये बहुत दूर की कौड़ी है। ऐसे तो आप ये भी कह सकते हैं कि शायद बैंक के किसी कर्मचारी ने किसी को बता दिया हो। सुनील एक पल खामोश रहा और फिर बोला, अच्छा ये बताइए मिस्टर निगम कि राजवंशी साहब का बेनिफिशरी कौन होगा? मेरा मतलब है उनकी मौत की वजह से आर्थिक लाभ किसको पहुंचेगा? इस बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता, निगम ने कहा। ऐसा शख्स उनका कोई रिश्तेदार ही होगा? जी मुझे तो उनके किसी रिश्तेदार के बारे में कोई खबर नहीं है। क्या उन्होंने कोई वसीयत बनवाई थी? देखिए, मुझे उनकी किसी वसीयत के बारे में पता नहीं है, लेकिन जितने तन्हा वो अपनी ज़िंदगी में थे और जिस तरह का परोपकारी उनका मिजाज था, उसको देखते हुए उन्होंने अपनी पूरी नहीं तो अपनी संपत्ति का एक बड़ा हिस्सा ज़रूर किसी धार्मिक संस्था के नाम ही छोड़ा होगा। लेकिन मान लीजिए कि कोई वसीयत नहीं है और कोई वारिस भी सामने नहीं आता, तब फिर ऐसे में उनकी संपत्ति का क्या होगा? मेरे ख्याल से सरकार उसे अपने कब्जे में कर लेगी, सुनील ने कहा। ओह, सुरूपा को वो अपनी बेटी मानते थे। कायदे कानून की नज़र में बेटी मानने में और बेटी होने में बड़ा फ़र्क होता है निगम साहब। इसलिए अगर आप ये समझते हैं कि उनकी दौलत या उसका कोई हिस्सा आपकी बीवी को, अरे नहीं नहीं, निगम ने तुरंत विरोध करते हुए कहा, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं समझता। उन्होंने शादी के वक्त उसके नाम जो दस लाख की एफडी कराई थी, वही उनकी दरिया दिली की इंतहा थी। और ज़्यादा की उम्मीद करना तो गुनाह जैसा होगा। सुनील मन ही मन सोच रहा था, ये कैसी अजीब बात थी कि बीवी को मकतूल की इकलौती सगी औलाद की खबर थी, लेकिन उसके पति को कोई खबर नहीं थी। अब बेटे का सामने आना सिर्फ वक्त की बात थी। पिता की मौत की खबर लगते ही वो जहां भी होता पिता की विरासत पर अपना क्लेम लगाने के लिए आ धमकता। ऊपर से वो बोला, बड़े ही उच्च विचार हैं आपके, यहाँ आने के लिए आपका शुक्रिया। बाय द वे, आपकी दाईं टांग में कोई प्रॉब्लम है मिस्टर निगम? आप थोड़ा लंगड़ा कर चलते हैं। अच्छा वो, जी हाँ, प्रॉब्लम है। मेरी दाईं टांग में रॉड डली हुई है। कुछ साल पहले एक बार घोड़े से गिर गया था। एक टांग, एक बाह और चार पसलियां टूट गई थीं। बाह और पसलियां तो ठीक हो गई थीं, लेकिन टांग में कई जगह फ्रैक्चर था। दो बार सर्जरी हुई, फिर दूसरी बार जब रॉड डाली गई तब चलने फिरने के काबिल हो पाया। फिर धीरे धीरे आदत पड़ गई। अब तो याद भी नहीं आता कि पैर में रॉड डली हुई है। अब कोई दिक्कत महसूस नहीं होती आपको? सुनील ने पूछा। जी नहीं, और तो कोई दिक्कत नहीं, बस उछलने कूदने से थोड़ा परहेज रखना पड़ता है। वैसे भी अब उछलने कूदने की मेरी उम्र भी कहाँ है। जी सही कहा आपने, गुड बाय। और फिर मुकेश निगम वहां से चला गया। अगले दिन सुबह के साढ़े दस बजे होंगे जब रमाकांत सुनील के ऑफिस में पहुंचा। जाते ही उसने कॉफ़ी का ऑर्डर दिया और फिर बोला, प्यारे झेरी के ऑटो टैक्सी वालों को टटोलने का तुम्हारा आइडिया तो किसी काम नहीं आया। जौहरी और दिनकर ने उधर बड़ी एक्सटेंसिव पूछताछ की, लेकिन नतीजा निकला सिफर। ओह, सुनील के चेहरे पर थोड़ी निराशा छा गई। अबे मजनू जैसी आह ओह मत कर, अभी कहानी आगे भी है, वरना तेरे वड्डे भापा जी अपनी नींद हराम करके खुद यहाँ ना पहुंचे होते। मेरी बात ध्यान से सुन। राजनगर से झेरी जाने वाली सड़क रामगढ़ तक का हाईवे भी है, जो हाईवे नंबर इकतालीस कहलाता है। ये हाईवे और झेरी की अप्रोच रोड झेरी से चार किलोमीटर पहले तक कॉमन है। चार किलोमीटर पहले सड़क एक फोर्क की सूरत में है, जिसके दाएं तो हाईवे जारी रहता है और बाएं वाली सड़क झेरी पर आकर खत्म हो जाती है। रात को जब जौहरी ने मुझे बताया था कि उसकी पूछताछ से कुछ हाथ नहीं लग रहा था, तो मुझे उस हाईवे नंबर इकतालीस का ख्याल आया। ये इकबालपुर विशालगढ़ होते हुए रामगढ़ जाता है। उस हाईवे पर ट्रकों की आमदरफ्त राउंड द क्लॉक होती है। तब मुझे ख्याल आया कि झेरी से टैक्सी करने की जगह क्या पता कातिल चार किलोमीटर और पैदल चला हो और हाईवे के उस फोर्क पर पहुंच गया हो जहां से कि वो किसी ट्रक से लिफ्ट हासिल करने में कामयाब हो गया हो। अब लेकिन अगर किसी ट्रक ने उसे लिफ्ट दी थी तो अब ये कैसे पता लगे कि कौन से ट्रक ने दी थी? तो उसके लिए मैंने क्या किया कि यूथ क्लब का एक मेंबर एक बड़ी ट्रांसपोर्ट कंपनी का मालिक है, मैंने उसको फ़ोन भिड़ाया तो पता चला कि उस हाईवे पर देर रात की आवाजाही सिर्फ उन कंपनियों के ट्रकों की थी जिनका मेन बिजनेस शिपिंग और क्लियरिंग का था, और इस वजह से बाहर से आने वाले उनके ट्रक सीधे बंदरगाह पर जाकर लगते थे। उस मेंबर ने ऐसी कई कंपनियों के नाम बताए, लेकिन उनमें से दो ही ऐसी थी जिनके ट्रक आधी रात को झेरी के इलाके के आसपास ऑन रोड थे। उनमें से एक वहां से पौने दो बजे गुजरा था और दूसरा सुबह चार बजे। चार बजे का टाइम तेरे बताए हिसाब से काफ़ी लेट बनता था, इसीलिए जौहरी ने पौने दो बजे वाले ट्रक पर ध्यान दिया। पौने दो बजे वाला ये जो ट्रक था ये दोआबा ट्रांसपोर्ट कंपनी का था। उसका डिपो एन बंदरगाह पर था। वहां जाकर उस ट्रक और उसके ड्राइवर के बारे में जब उसने पूछताछ की तो पता चला कि बरकत अली नाम का वो ड्राइवर अभी डिपो में ही मौजूद था। उससे जब पूछताछ करी तो पता चला कि उसने आधी रात के बाद झेरी के नज़दीक एक आदमी को अपने ट्रक पर लिफ्ट दी। उस आदमी ने ड्राइवर को खुद बताया था कि वो एक सेलर था जिसका जहाज़ राजनगर बंदरगाह पर खड़ा था लेकिन सुबह ठीक पाँच बजे वो जहाज़ मॉरिशस की तरफ जाने वाला था, इसलिए पाँच बजे से पहले हर हाल में उसका बंदरगाह पर पहुंचना जरूरी था। ड्राइवर कहता है कि वो आदमी सेलर की वर्दी पहने था, इसलिए उसे उसकी बात पर यकीन आ गया था और इसीलिए उसने उसे अपने ट्रक पर लिफ्ट दे दी थी। इतना कहकर रमाकांत चुप हो गया। सुनील ने पूछा, उसने उसे कितने बजे पहुंचाया था? पौने चार बजे, यानी कि जहाज छूटने से काफी देर पहले। हाँ बिल्कुल, लेकिन यहाँ एक और बात है सुनील, जो जिक्र के काबिल है और बहुत ही दिलचस्प भी। जैसी हड़बड़ी उस आदमी को बंदरगाह पर पहुंचने की थी, वैसी उसने वहां पहुंचने के बाद नहीं दिखाई। अब अगर किसी आदमी का जहाज छूटने वाला हो तो ट्रक से उतरते ही वो पायर्स की तरफ लपक पड़ता, लेकिन ड्राइवर कहता है कि उसने खुद उसको पायर्स की एंट्री रोड के करीब मंडराते देखा था, लेकिन तब उसे पायर पर पहुंचने की कोई जल्दी नहीं दिखाई दे रही थी। बल्कि ड्राइवर का तो ये भी कहना है कि काफी देर बाद वो दांव लगाकर वॉचमैन की नजरों से बचकर पायर वाली सड़क पर दाखिल हुआ था। तो ड्राइवर ने उससे पूछा नहीं कि वो ऐसा क्यों कर रहा है? सुनील ने पूछा। वो पूछना तो चाहता था, लेकिन तब तक वो आदमी काफी दूर चला गया था। अब इन सारी बातों का सिर्फ एक ही मतलब हो सकता है कि वो आदमी बिना इजाज़त अपने जहाज से खिसका हुआ था और इसीलिए बिना किसी की नज़रों में आए चुपचाप उस तक वापस पहुंचना चाहता था। हाँ, हो तो सकता है रमाकांत। वैसे कौन से जहाज का सेलर था वो? अब ड्राइवर को ये बात कैसे पता चलती? उसने तो उसे खाली पायर वाली सड़क पर दाखिल होते देखा था, उससे आगे वो कौन से पायर पर गया ये ड्राइवर को कैसे पता होगा भाई? लेकिन तुम्हारी सूरत से तो लग रहा है कि तुम्हें पता है। बढ़िया कहानी का क्लाइमैक्स भी तो बढ़िया होना जरूरी होता है, और अगर इस कहानी का क्लाइमैक्स बढ़िया ना होता तो तुम यूं सुबह सवेरे उसे सुनाने मेरे ऑफिस में ना आए हो। बल्ले भाई बल्ले, काफी सयाना हो गया है अपना श्रवण पुत्र। अब सुन, उस आदमी को किसी जहाज पर सवार होते किसी ने नहीं देखा था, लेकिन उसने ड्राइवर को ये कहा था कि ठीक पाँच बजे उसका जहाज बंदरगाह छोड़ने वाला था। जौहरी ने उस क्लू को फॉलो किया। उसे पता चला कि सिर्फ एक ही जहाज था जिसने सुबह पाँच बजे राजनगर बंदरगाह को छोड़ा था, और वो जहाज था अग्रणी नाम का एक कार्गो शिप। कार्गो शिप मतलब मालवाहक जहाज। हाँ काका बल्ली, और इसका मतलब है कि वो कातिल इस वक्त मालवाहक जहाज अग्रणी पर सवार होगा, जो अब तक पता नहीं कहाँ का कहाँ पहुंच चुका। सुनील ने अपनी घड़ी पर नजर डाली। पौने ग्यारह बजने वाले थे। पौने छह घंटे बीत चुके हैं। अब भला हम कर क्या सकते हैं? अरे हम नहीं कर सकते मालको, पर पुलिस तो कर सकती है। पुलिस जहाज को बंदरगाह पर लौटने के लिए मजबूर कर सकती है, लेकिन उसके लिए कोई बुनियाद भी तो होनी चाहिए रमाकांत। हाँ तो है ना बुनियाद, जहाज पर कातिल सवार है और वो फरार हो रहा है। अरे लेकिन हमें क्या पता कौन है कातिल, और फिर जहाज पर तो दर्जनों सेलर होंगे। लेकिन पुत्तर, ऐसा सेलर एक ही होगा जो पिछली रात को जहाज पर नहीं था।
बिना किसी की जानकारी में आए जहाज़ से गायब था। बंदरगाह से मीलों दूर झेरी में था और जो आधी रात के बाद ट्रांसपोर्ट कंपनी के एक ट्रक से लिफ्ट मांगकर राजनगर पहुँचा था। तू ऐसा कर, किसी पब्लिक फ़ोन से इस बारे में सौ डायल कर और पुलिस को गुमनाम कॉल लगा दे। आगे जो करना होगा वो खुद कर लेंगे। ये सब इतना आसान नहीं है रमाकांत। ये मेजर ऑपरेशन है। हाई सीज पर पहुँचे हुए किसी जहाज़ को लौटने के लिए मजबूर करना है। समुद्र में किसी भी मुल्क की ज्यूरिसडिक्शन तीन मील तक ही चलती है। बंदरगाह से जहाज़ के तीन मील बाहर निकल जाने के बाद उस पर मुल्क का सरकारी ज़ोर नहीं चलता है और वो जहाज़ तो अब तक सौ मील से भी ज़्यादा दूर निकल चुका होगा। जब तक सरकारी मशीनरी हरकत में आएगी, तब तक वो और दूर चला जाएगा। इस जानकारी से हम कोई फ़ायदा नहीं उठा सकते हैं रमाकांत, और इसीलिए गुमनाम कॉल से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। मैं एक काम करता हूँ, खुद इंस्पेक्टर प्रभुदयाल को फ़ोन करता हूँ, शायद उसकी समझ में कुछ आ जाए। कार्गो शिप अग्रणी बिजवाल शिपिंग कॉरपोरेशन की मिल्कियत था। ये जहाज़ काफ़ी पुराना ज़रूर था, लेकिन उसका रख रखाव काफ़ी टॉप का था और वो बीस नॉट तक की रफ्तार बड़ी आसानी से पकड़ सकता। इसी वजह से ठीक पाँच बजे राजनगर बंदरगाह से लंगर उठाने के बाद वो अब तक वहाँ से करीब डेढ़ सौ मील दूर निकल आया था। शाम पाँच बजे के करीब शिप का कैप्टन जहाज़ के ब्रिज पर मौजूद था, जब एक हेलीकॉप्टर कहीं से वहाँ पहुँचा और जहाज़ के ऊपर मंडराने लगा। कैप्टन घूमकर केबिन में दाखिल हुआ और वायरलेस कंट्रोल पैनल के सामने बैठे ऑपरेटर के पास पहुँचा। कैप्टन को देखते ही ऑपरेटर ने कहा, ये इंडियन नेवी का हेलीकॉप्टर है सर। हमें जहाज़ को रोकने और हेलीकॉप्टर को डेक पर उतरने देने को बोला जा रहा है। क्या चाहते हैं ये लोग? कैप्टन ने हैरानी से कहा। अभी तो कुछ नहीं बोला सर, शायद लैंड करने पर बोलेंगे। We are on high seas, they can not dictate us, nobody can dictate us except our own boss. उन्होंने बड़े बिजवाल साहब का भी हवाला दिया है सर। मेरे ख्याल से तो इनकी बात मान लेने में कोई हर्ज नहीं है सर, ये सरकारी लोग हैं और अगर उन्होंने कोई ताकत दिखाने की कोशिश की तो तो पछताएँगे, क्योंकि वो पाँच हैं और हम पचास हैं। ठीक है, तुम वायरलेस पर उनको बोल दो कि जहाज़ के रुकने का इंतज़ार करें, मैं इंजन रूम को ऑर्डर करता हूँ। इंजन रूम में कैप्टन का आदेश पहुँचने के बाद आदेश आगे बॉयलर रूम में पहुँचा। वहाँ तुरंत भट्टियों में कोयला झोंका जाना बंद कर दिया गया और स्टीम का दबाव घटाया जाने लगा। आखिरकार लंगर गिरा दिया गया और हेलीकॉप्टर जहाज़ के डेक पर उतर गया। उसमें बैठे पाँच जनों में से दो जने तुरंत बाहर निकले। उनमें से एक नेवल पुलिस का अधिकारी था और दूसरा था इंस्पेक्टर प्रभुदयाल। प्रभुदयाल ने जहाज़ के कैप्टन को संक्षेप में सारी बात बताई। कैप्टन ने सिर हिलाया और फिर कंट्रोल रूम में चला गया। वहाँ उसने जहाज़ का पब्लिक एड्रेस सिस्टम ऑन किया और अधिकारपूर्ण स्वर में बोला, all hands on deck, this is captain's order, all hands on deck. पाँच मिनट में शिप का सारा क्रू आमने सामने दो कतारों में डेक पर आ खड़ा हुआ। प्रभुदयाल फिर से हेलीकॉप्टर के पास गया और उसने इशारा करके ट्रक ड्राइवर बरकत अली को हेलीकॉप्टर से नीचे उतारा। फिर वो दोनों क्रू के लोगों की दोनों कतारों के बीच से गुजरने लगे। मिडिल से जरा आगे पहुंचने पर बरकत अली अचानक ठिठक गया। उसने आंखें फैलाकर दाईं कतार में अपने सामने खड़े सेलर की तरफ देखा, फिर उंगली उठाकर बोला, यही है वो साहब। प्रभु दयाल तुरंत उस आदमी के पास पहुंच गया। उसने घूर कर उसे देखा और उसकी पैनी निगाहें उसके सिर से पांव तक घूमते हुए वापस ऊपर उठने लगीं। उसके गिरहबान तक पहुंचकर उसकी नजरें ठिठक गईं। ये गले में क्या लटकाया हुआ है तुमने? प्रभुदयाल ने पूछा। कुछ नहीं। तुम्हारी गर्दन के गिर्द पड़ी जो काली डोरी तुम्हारे गिरहबान में से झांक रही है, वो कुछ नहीं की है? मेरे पर्स की है। क्या है उस पर्स में? खास कुछ नहीं है, मेरे ज़रूरी कागजात हैं, पासपोर्ट वगैरह। दिखाओ मुझे। लेकिन क्यों? सुना नहीं तुमने? मेरी इन चीज़ों से आपका कोई मतलब नहीं है। प्रभुदयाल ने परे खड़े कैप्टन की तरफ देखा। कैप्टन ने अधिकारपूर्ण स्वर में कहा, sailor, follow orders, offer your purse for inspection. Sailor पर इस आदेश की भी कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। फिर कैप्टन ने पता नहीं कैसे क्या ऑर्डर जारी किया कि उसके दाएं बाएं खड़े दो हट्टे कट्टे सेलरों ने उसे दबोच लिया और एक तीसरे ने वो पर्स जबरन उसके गले से निकाल लिया। पर्स का मालिक बहुत तड़फड़ाया, लेकिन उसकी एक नहीं चली। पर्स प्रभुदयाल के हाथों में पहुंचा। उसने जिप हटाकर उसका मुंह खोला। भीतर वाकई पासपोर्ट मौजूद था, कुछ कागजात भी थे और उनके साथ ही थी हजार हजार के नोटों की एक नई नकोर गड्डी। सेलर के चेहरे पर अब हवाइयां उड़ने लगी थीं। प्रभुदयाल ने सवाल किया, कल रात दस और दो बजे के बीच तुम कहाँ थे? इसी शिप पर था। तुम झूठ बोल रहे हो। जी नहीं, मैं शिप पर ही था। आप लॉग बुक में देख लीजिए। इस आदमी को पहचानते हो? सेलर ने बरकत अली पर एक नज़र डाली और फिर नामे से हिला दिया। ये वो आदमी है जिसने कल रात पौने दो बजे झेरी के पास तुम्हें लिफ्ट दी थी। इसी के ट्रक पर सवार होकर तुम झेरी से बंदरगाह पहुंचे थे। अब पहचाना? जी नहीं। लेकिन ये तो तुम्हें पहचानता है। तो वो मेरी प्रॉब्लम थोड़ी है। इन नोटों के बारे में तुम्हारा क्या कहना है? सेलर ने कोई उत्तर नहीं दिया। कत्ल करके हथियाए हैं। ये सुनकर सेलर बुरी तरह से चौंक पड़ा। कत्ल? किसका कत्ल? ओहो, तो तुम्हें मालूम ही नहीं है। इन्हीं की खातिर तो तुमने कत्ल किया ना? जी नहीं, मुझे नहीं पता, मैंने कोई कत्ल नहीं किया। झूठ बोलता है साले। दो दिन थाने में बंद रहेगा तो सब कुछ याद आ जाएगा कि किसका कत्ल किया था और कैसे किया। चल अब मैं तुझे रिपुदमन राजवंशी के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार कर रहा हूं। रिपुदमन राजवंशी? उनका कत्ल हो गया? ओहो, जैसे तुम्हें पता ही नहीं है। जी नहीं, मुझे वाकई नहीं पता। झूठ मत बोलो सेलर, क्योंकि तुम्हारा झूठ। इससे पहले कि प्रभुदयाल आगे कुछ कहता, सेलर के मुंह से एक चीख से निकली, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं। वो मेरे पिता हैं और मैं उनका बेटा हूं, रिपुदमन राजवंशी का बेटा।
समीर राजवंशी। सुबह ठीक ग्यारह बजे सुनील शंकर रोड पहुंचा, जहां अग्रवाल एंड अग्रवाल नाम की वकीलों की फर्म का ऑफिस था। रिसेप्शन पर पहुंचकर उसने अपना परिचय दिया और आने का उद्देश्य बताया तो उसे इंतजार करने को कह दिया गया। काफी देर के इंतजार के बाद एक चपरासी उसे अपने साथ अंदर ले गया। जिस आदमी के पास उसे ले जाया गया वो था फर्म का सीनियर एडवोकेट राजकमल अग्रवाल। वो एक बड़ी उम्र का आदमी था और सूरत से वकील कम और कॉलेज प्रोफेसर ज़्यादा लगता था। उसने सुनील को कुर्सी पर बैठने का इशारा किया, फिर सामने टेबल पर पड़े उसके कार्ड पर नज़र डाली और बोला, मिस्टर सुनील कुमार चक्रवर्ती, कहिए क्या चाहते हैं आप? जी, मैं आपसे कुछ जानकारी हासिल करना चाहता हूँ। Do you have a case? No sir. You don't want legal consultation from us? No sir. I explained that to the receptionist. Yeah yeah she told me. By the way, मेरी रिसेप्शनिस्ट काफ़ी खूबसूरत है ना? Sir, shall we come to the point? Sunil ने बड़े ही धीरज से पूछा। You may or you may not. I have assigned you ten minutes of my precious time, so please be fast and precise because two minutes are already gone. Eight more and you are out. Sunil ने कलाई पर से घड़ी उतार कर अपने सामने मेज़ पर रख ली, फिर बोला, देखिए सर, मैं एक वसीयत के बारे में पता करने आया हूँ। रिपुदमन राजवंशी की वसीयत। परसों रात को पंचधारा में उनका कत्ल हो गया था, आपको खबर मिल ही गई होगी। उनकी वसीयत के बारे में तुम हमसे क्यों पूछना चाहते हो? क्योंकि वो आपके क्लाइंट थे सर, क्योंकि आप लोग उनके लीगल और फाइनेंशियल एडवाइज़र थे। वकील ने उसे घूरते हुए कहा, लेकिन वसीयत क्लाइंट का पर्सनल मामला होता है, उसे हम किसी के ऊपर कैसे जाहिर कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते? प्राइवेसी की ये शर्त क्लाइंट की ज़िंदगी में होती है, उसकी मौत पर लागू नहीं होती। क्लाइंट की मौत की सूरत में और ख़ास तौर पर कत्ल की सूरत में तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप वसीयत को जल्दी से जल्दी रोशनी में लाएं, ताकि मरने वाले की उसमें दी गई हिदायतों पर अमल हो सके। वकील ने उपेक्षा से उसे देखते हुए कहा, हम अपना फ़र्ज़ पूरा कर चुके हैं। वसीयत की एक कॉपी हम पुलिस ऑफिसर को सौंप चुके हैं जो इस कत्ल की तफ्तीश कर रहा है। आपका मतलब है इंस्पेक्टर प्रभुदयाल को? सुनील ने पूछा। जी हाँ, शायद यही नाम था उस इंस्पेक्टर का। और ऐसा कब किया है आपने? कल। बाद में जब प्रोबेट की नौबत आएगी तो हम ओरिजिनल विल के साथ प्रोबेट कोर्ट में पेश हो जाएंगे। उस वसीयत में क्या लिखा है मिस्टर अग्रवाल, ये हम तुम्हें कैसे बता सकते हैं? क्यों नहीं बता सकते? जिस डॉक्यूमेंट की कॉपी पुलिस को सौंप कर आप उसे पहले ही पब्लिक कर चुके हैं, उसके बारे में आप प्रेस को क्यों नहीं बता सकते? देखिए मिस्टर अग्रवाल, क्लाइंट की वसीयत उसके वकील के पास सेफ कीपिंग के लिए होती है ताकि कोई उसमें भांजी ना मार सके, उसको लेकर कोई फ्रॉड ना हो सके। क्लाइंट की मौत की सूरत में वसीयत वकील के पास नहीं बल्कि उस आदमी के पास होनी चाहिए जिसे कि वसीयत के जरिए मरने वाले ने अपना वारिस करार दिया है। मौजूदा हालात में वसीयत को लेकर कोई सीक्रेसी बरतना बेमानी होगा, और वैसे भी मुझसे सीक्रेसी बरतना तो कतई बेमानी होगा, क्योंकि मैं एक नेशनल डेली का प्रतिनिधि हूँ और अखबार जरिया होता है वसीयत को तुरंत प्रचारित करने का, ताकि अगर उसके ऊपर किसी को ऐतराज़ हो तो वो सामने आ सके। तो तुम उसके बारे में अपने अखबार में छापोगे? वकील ने पूछा। अगर आप नहीं चाहेंगे तो नहीं छापेंगे, लेकिन आपसे बेहतर कौन जानता है कि कितनी बार तो क्लाइंट के वकील ही वसीयत के बारे में अखबार में विज्ञापन छपवाते हैं, ताकि वो हर खासो आम की जानकारी में आ सके और बाद में कोई ये दावा ना कर सके कि उसे अपने चहेते चाचा, ताऊ, मामा या फूफा की वसीयत की खबर नहीं लगी थी। प्रोबेट कोर्ट में ऐसे रिश्तेदार आमतौर पर पेश होते रहते हैं जो ये दावा करते हैं कि किसी वसीयत के वजूद को उनसे जानबूझकर छुपा के रखा गया था। ऐसे इश्तेहार छपवाने पर भी मोटी रकम खर्च होती है जो आपको क्लाइंट की एस्टेट से रीइम्बर्स करानी पड़ेगी। अगर हमारे अखबार ब्लास्ट में ये खबर छपती है तो आपका ये काम फ्री में हो जाएगा। Maybe you are right mister Sunil. तो फिर मुझे वसीयत के बारे में बताइए। वकील थोड़ी देर सोचता रहा, फिर बोला, वसीयत की ज़रूरत मकतूल को तेरह साल पहले तब महसूस हुई थी जब उसकी बीवी की मौत हुई थी। तब वो अपनी वसीयत करने की कार्यवाही को अंजाम देने के लिए हमारे पास आया था। तो आप उससे पहले उनको नहीं जानते थे? सुनील ने बीच में टोका। जी नहीं, हम उन्हें बहुत पहले से जानते थे, तब से जबकि उन्होंने अपनी ठेकेदारी के कारोबार में अभी कदम ही रखा था। वो मेरे पुराने दोस्त और जिगरी यार थे। बीवी की मौत के बाद उन्होंने अपनी पहली वसीयत तैयार की थी। उस वसीयत में मकतूल ने अपनी लगभग सारी चल और अचल संपत्ति अपने इकलौते बेटे समीर के नाम छोड़ी थी। अगर उससे पहले भी कोई वसीयत थी तो हमें नहीं मालूम कि उसका बेनिफिशरी कौन था, और ये जानना ज़रूरी भी नहीं होता क्योंकि नई वसीयत के वजूद में आते ही पुरानी वसीयत अपने आप खारिज हो जाती है। मौजूदा वसीयत उन्होंने कोई एक साल पहले की थी और उसमें कुछ धार्मिक संस्थाओं के लिए चंदे की मोटी रकमों का प्रावधान छोड़कर बाकी सारी संपत्ति का मालिक मिसेज सरूपा निगम को बनाया था। सरूपा निगम को? जी हाँ। उनकी सारी संपत्ति की अंदाजन वैल्यू क्या होगी मिस्टर अग्रवाल? करीब चार करोड़ रुपए। ओह, क्या इस वसीयत के बारे में स्वरूपा निगम को मालूम था? देखिए मिस्टर सुनील, हमने तो नहीं बताया। मरने वाले ने खुद कभी बताया हो तो कह नहीं सकते। क्या उनके बेटे को ये बात पता थी कि उसके बाप ने उसे विरासत से बेदखल कर दिया है? इसका भी वही जवाब है मिस्टर सुनील, हमने किसी वसीयत के बारे में किसी को नहीं बताया। अगर मकतूल ने खुद बताया हो तो उसके बारे में हमें कुछ नहीं मालूम। अच्छा, उन्होंने वसीयत को बदला क्यों? आप मकतूल के वकील ही नहीं, उनके पुराने दोस्त भी थे, तो इस नाते आपने उनसे पूछा तो ज़रूर होगा कि वो अपनी वसीयत क्यों बदल रहे थे, और उन्होंने आपको ज़रूर बताया भी होगा। वकील ने तीखी नज़रों से सुनील को घूरा और फिर बोला, उन्होंने मुझे वजह बताई तो थी, लेकिन जो वजह बताई थी वो बड़ी ही अजीब थी और आसानी से विश्वास करने लायक नहीं थी। क्या थी वो वजह? उन्होंने कहा कि ऐसा उनकी बीवी की मंशा थी, बल्कि यूं कहें कि उनकी बीवी ने उन्हें हुक्म दिया था ऐसा करने का। बीवी का हुक्म, जिसको मरे हुए तेरह साल हो चुके हैं। जी हाँ।
असल में क्या है मिस्टर सुनील कि बीवी की मौत के बाद मकतूल बिल्कुल अकेला रह गया था। फिर उसने तंत्र मंत्र में, सुपरनैचुरल में दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी थी, जिसका नतीजा ये हुआ था कि उसको ये बहुत ही मजबूत विश्वास हो गया था कि तंत्र मंत्र से मरी हुई आत्माओं को वापस बुलाया जा सकता था और उनसे बात की जा। उसके कहने के अनुसार उसका अपनी मरी हुई पत्नी से अक्सर ऐसा संपर्क होता रहता था और ऐसी ही एक बातचीत के दौरान उसकी बीवी ने ये इच्छा जाहिर की थी कि उसकी संपत्ति का बेनिफिशरी कोई और होना चाहिए, यानी स्वरूपा निगम। और बीवी की इच्छा के आगे नतमस्तक होकर उन्होंने अपनी वसीयत ही बदल दी। सुनील ने हैरानी से पूछा, जी हाँ, ऐसा करते वक्त उनका दिमागी संतुलन ठीक तो था? मरी हुई बीवी के हुक्म का नाम देकर कहीं वो अपने मानसिक पागलपन पर पर्दा डालने की कोशिश तो नहीं कर रहे थे? देखिए मिस्टर सुनील, इतनी बातें तो मैं नहीं जानता, लेकिन हाँ, उनके दिमागी संतुलन के बारे में मुझे भी थोड़ा शक ज़रूर हुआ। तब मैंने डॉक्टर मानक टाला से बात की थी, वो भी मेरी ही तरह उनके पुराने और जिगरी दोस्त थे। उन्होंने मुझे बताया था कि वो पागल तो नहीं हुए हैं, लेकिन पागल हो जाने का खतरा उनको बराबर था। इसीलिए उन्होंने ये राय दी थी कि वो स्कैंडल पॉइंट की जगह को छोड़कर निगम्स के साथ जाकर रहें, जो उनके करीबी थे। अच्छा, ये बताइए मिस्टर अग्रवाल कि आपके ऑफिस में से क्या दोनों वसीयतों में से किसी के बारे में कोई जानकारी लीक हो सकती थी? जी नहीं मिस्टर सुनील, टॉप सीक्रेसी बनाए रखने के लिए मैंने दोनों बार स्क्रिप्ट्स की तहरीर टाइप तक खुद की थी और वसीयत दोनों बार सिर्फ और सिर्फ अपने कब्जे में रखी थी। सुनील अपनी कुर्सी से खड़ा हो गया और बोला, एक आखिरी बात और पूछना चाहता हूँ मिस्टर अग्रवाल। वसीयत की कॉपी पुलिस को सौंपना लेकिन लिगटी को ना सौंपना उसके साथ नाइंसाफ़ी है, और साथ में इस बात का इशारा भी कि आपको लिगटी पर ही कातिल होने का शक है। वकील बड़े ही आराम से मुस्कुराया और बोला, जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं फ़ौरन स्वरूपा को भी वसीयत की कॉपी भिजवाने का इंतज़ाम कर। सुनील ने गर्दन हिलाई और ऑफिस से बाहर निकल आया। फिर वो पुलिस हेडक्वार्टर पहुंच। इंस्पेक्टर प्रभुदयाल अपने ऑफिस में मौजूद था। उसे देखते ही सुनील खुशामद वाले अंदाज में बोला, गुड मॉर्निंग सर, मैं आपको बधाई देने आया हूँ। किस बात की बधाई? उस मुस्तैदी और चुस्ती फुर्ती की जो आपने मुजरिम को गिरफ्तार करने में दिखाई। आप जानते नहीं इस सिलसिले में आपको कितनी वाहवाही मिल रही है। तो तुम बधाई देने आए हो या वाहवाही में हिस्सा बटाने आए हो? आखिरकार मुजरिम के बारे में टिप तो तुम्ही ने दी थी ना? अरे माई बाप, वो तो मैंने अपना फ़र्ज़ निभाया था। अच्छा, अब फ़र्ज़ निभाने के एवज़ में ये बता दीजिए कि गिरफ्त में आए उस जमूरे ने क्या बयान दिया। ओवरनाइट आपके कब्जे में रहा है, अभी भी दोपहर हो चुकी है, कुछ तो बका ही होगा उसने। नीचे चले जाओ और प्रेस रूम से मालूम कर लो। अरे बॉस, जब गंगा घर में बह रही है तो हरिद्वार क्यों भेज रहे हो? यहीं हाथ धोने दो ना। आखिर हम दोनों पुराने दोस्त ठहरे।
दोस्त, परसों तो तुम्हें मेरी शक्ल भी पहचान में नहीं आ रही थी। अरे माई बाप, अब जाने भी दो, कोई बात भूल भी जाया करो। अच्छा ठीक है, सुनो, वो कबूल कर रहा है कि बुधवार रात को वो अपने पिता से मिलने सोलर पॉइंट पहुंचा था, लेकिन उसे खबर कैसे लगी कि उसका पिता उस रात वहां मौजूद था? असल में वो एक बिगड़ा हुआ, फसादी, गैर जिम्मेदार लड़का है जो जब भी रुपए पैसे का तोड़ा महसूस करता था तो किसी न किसी तरीके से बाप तक पहुंच बना ही लेता था। बाप बेटे में झगड़ा होता था, बाप फटकार लगाता था, लेकिन आखिरकार पिघल जाता था। लेकिन इस सिलसिले से वो सख्त नाखुश था। इसका सबूत ये है कि पिछली बार जब ऐसी नौबत आई थी तो उसने बेटे को पैसे तो दे दिए थे, लेकिन साथ ही उसे सख्ती से ये कह दिया था कि दोबारा कभी उसे अपना मुंह ना दिखाए। तो उसने बाप की उस हिदायत पर अमल नहीं किया, फिर से पहुंच गया बाप को थूक लगाने? सुनील ने पूछा। हाँ, कहता है वो अपने बाप की इकलौती औलाद था, इकलौता वारिस था, इसीलिए अंत पंत सारा माल तो उसी का ही था। वाह क्या कहने! वो कबूल कर रहा है कि इस बार भी हमेशा की तरह दोनों में जमकर तकरार हुई, लेकिन इस बार बाप नहीं पिघला। नतीजा ये हुआ कि उसने घात लगाकर बाप पर पीछे से हमला कर दिया और हमले के लिए हथियार उसने लोहे की उस कांटी को बनाया जो वो अपने साथ लेकर आया था। ऐसा कबूल किया है उसने? सुनील ने पूछा। अरे कोई मुजरिम अपना गुनाह जुबानी कबूल करता है क्या? ओह, तो इसका मतलब ये आपकी थ्योरी है, ये आप अपनी मर्जी से कह रहे हैं, सुनील ने थोड़ा निराशा भरे स्वर में कहा। लेकिन मुझे ये बताइए कि उसका इस बारे में क्या कहना है? अरे वो क्या कहेगा, वही पुरानी कहानी। वो तो कहता है कि अपने बाप को पीछे सही सलामत छोड़कर वहां से गया था, लेकिन मुझे उसकी किसी बात पर जरा भी यकीन नहीं। ऊपर से उसके पास से नोटों की वो गड्डी भी तो बरामद हुई है जिसको लेकर वो यहाँ से फरार हो रहा था। अगर हम समय रहते उसके जहाज़ पर ना पहुंच गए होते तो वहां से वो ऐसा गायब होता कि ढूंढे ना मिलता। अरे लेकिन इंस्पेक्टर, वो उस जहाज़ पर काम करता था। हाँ तो क्या हुआ, जहाज़ पर काम करने वाला क्या फरार नहीं हो सकता? मेरा मतलब ये है इंस्पेक्टर साहब कि उसके पिता पर कुछ बीती होती या ना बीती होती, उसको तो जहाज़ के साथ जाना ही था ना। बिल्कुल ठीक सुनील, और इसी से साबित होता है कि वो कितना चालाक है। उसने जानबूझकर कत्ल को ऐसे ऑर्गेनाइज किया कि उसे फरार हो जाने में कोई दिक्कत ना हो। अगर तुमने झेरी से ट्रक पर लिफ्ट वाली कहानी खोज ना निकाली होती तो वो तो फरार हो ही गया था। अच्छा ये बताइए इंस्पेक्टर कि आपकी केस की बाकी की रिकंस्ट्रक्शन क्या कहती है? मसलन ये ही बताइए कि ताला लगी हुई इमारत में वो अंदर दाखिल कैसे हुआ होगा? अरे मकतूल की मदद से, और क्या। उसके आने पर मकतूल ने सामने का दरवाज़ा खोलकर उसे अंदर आने दिया होगा और फिर दरवाजे को अंदर से बंद कर दिया होगा। चिटखनी पर ऑटोमेटिक लॉक की मूठ पर मकतूल की उंगलियों के निशान बने थे, जो अगर डिस्टर्ब्ड पाए जाते तो जाहिर था कि घर में किसी के आने की चुगली करते। इसीलिए अपने कारनामे को अंजाम देने के बाद उसने पहली मंजिल की एक खिड़की और उसके सामने के एक पेड़ को अपनी निकासी का रास्ता बना लिया। वो खुद इस बारे में क्या कहता है जनाब? अरे वो तो ये कहता है कि बाप को पीछे सही सलामत छोड़कर आया था, उसके बाप ने ही उसे फ्रंट दरवाजे से बाहर भेजा था और उसके पीछे से दरवाजे को पहले की तरह लॉक कर लिया था। और नोटों के बारे में क्या कहता है? कहता है बाप ने दी मदद के तौर पर, जैसे दो बार पहले भी वो ले जा चुका था। लेकिन इस बार जब बाप ने इनकार किया तो उसने ज़बरदस्ती वो मदद झपट ली, अपने पिता पर कातिलाना हमला करके। जी हाँ रिपोर्टर साहब, और उसके खिलाफ सबसे बड़ा सबूत वो नोट हैं जिनके सीरियल नंबर हम पहले ही बैंक से हासिल कर चुके थे। लेकिन इंस्पेक्टर साहब, ट्रक ड्राइवर बरकत अली भी तो है जो कत्ल के वक्त के आसपास उसकी झेरी के इलाके में मौजूदगी का गवाह है। अरे वो उस गवाही को झुटला सकता है सुनील बाबू, जिद कर सकता है कि ट्रक ड्राइवर ने उसकी गलत शिनाख्त की। वो वो आदमी था ही नहीं जिसने आधी रात को झेरी के करीब से उससे लिफ्ट हासिल की थी। उसकी बात को मजबूत करने के लिए उसके पास सबूत है शिप की वो लॉग बुक, जो बताती है कि वो उस समय शिप पर मौजूद था। अगर उसके पास से नोटों की वो गड्डी बरामद ना होती तो उसके खिलाफ हमारा केस कहीं ठहरता ही नहीं। अच्छा, अभी आपने ये बताया इंस्पेक्टर साहब कि अपने पिता से उसे दो बार पहले भी पैसों की मदद मिल चुकी थी, क्या ये भी उसी ने आपको बताया है? हाँ, उसने खुद कबूल किया है। उसके बाप की उसे सख्त हिदायत थी कि वो उसे अपनी शक्ल ना दिखाए। फिर भी बुधवार रात से पहले भी दो बार बुधवार रात की ही तरह वो अपने बाप के पास पहुंचा था। पहली बार तब जबकि मकतूल को सोलर पॉइंट पर रहना शुरू किए हुए अभी एक ही साल हुआ था। उन दिनों वो काफ़ी गरीबी की हालत में था, इसीलिए उसने किसी तरह से अपने पिता का पता हासिल किया और फिर पूरी बेशर्मी से पैसों के लिए उसको चिट्ठी लिखी। जवाब में बाप ने उसे इस हिदायत के साथ घर बुलाया था कि वो रात के अंधेरे में बिना किसी की जानकारी में आए चुपचाप वहां पहुंच जाए। जाहिर है कि पिता अपनी औलाद से शर्मिंदा था और इसीलिए नहीं चाहता था कि लोगों को पता चले कि वो उसका बेटा था। उस वक्त पिता ने उसे तीस हजार रुपये दिए और फिर वहां कभी लौटकर ना आने को भी कहा। लेकिन उसके चार साल बाद उसने फिर से पिता को पहले जैसी चिट्ठी लिख दी और जवाब मिलने पर पहले की तरह फिर से वहां पहुंच गया। इस बार उसने पचास हजार रुपये झाड़े। क्या उसने खुद पैसा कमाने की कभी कोशिश नहीं की? सुनील ने पूछा। अरे कहता है कई बार की, कई तरह की नौकरियां की, तभी तो हर वक्त हाथ फैलाए बाप के सिर पर सवार नहीं दिखाई देता था। लेकिन अपनी नामुराद जिंदगी में टिका कहीं पर भी नहीं। ये अग्रणी शिप पर की जो नौकरी है वो सबसे लंबी बताता है, जो कि वो एक साल से कर रहा था। वहां पर वो खलासी का काम करता था, बॉयलर की भट्टी में कोयला झोंकने का काम। इतने बड़े बाप का बेटा और खलासी का काम करता था? सुनील ने हैरानी से कहा। अरे शुक्र मनाओ कि कुछ तो कर रहा था। क्या उसके बाप को यह खबर थी कि उसका बेटा खलासी की नौकरी कर रहा था? सुनील ने अगला सवाल किया। मेरे ख्याल से तो नहीं बताया होगा, क्योंकि अगर नौकरी के बारे में बताता तो फिर उतने हक से पैसे कैसे मांगता। यहाँ पर एक बात यह भी ध्यान में रखना सुनील कि अपने पिछले दो फेरों से लड़के को ये तजुर्बा हो चुका था कि मुलाकात के वक्त सोलर पॉइंट पर उसके पिता के अलावा और कोई मौजूद नहीं होता। तो फिर पिछली दो बार की तरह ही पिछले हफ्ते भी उसने फिर से अपने पिता को चिट्ठी लिखी कि वो बुधवार रात को सोलर पॉइंट आ रहा है। साथ में ये भी लिखा कि उसे ऑस्ट्रेलिया में एक बड़ी इज्जतदार नौकरी मिल रही थी, जिसके लिए उसको प्लेन के किराए और बाकी चीज़ों के लिए एक लाख रुपए की ज़रूरत थी। ओह, सुनील ने चौंकते हुए कहा, तो इससे ये दो बातें तो साफ हो गई कि मकतूल बुधवार रात को सोलर पॉइंट पर अकेले रहने की जिद क्यों कर रहा था और उसने इतनी तुरंत फुरत में बैंक से एक लाख रुपया क्यों निकलवाया था। हाँ बिल्कुल। आगे मुलजिम ये कहता है कि वो रात को आठ बजे के करीब बंदरगाह पर लगे अपने शिप से खिसक गया था। सवा आठ बजे उसने झेरी की आखिरी बस पकड़ी जो आधे रास्ते में खराब हो गई थी। उसकी वजह से पौने दस बजे झेरी पहुंचने की बजाय वो साढ़े दस बजे वहां पहुंचा। आगे शॉर्टकट से पैदल पंचधारा और फिर सोलर पॉइंट पहुंचने में उसे पौने बारह बज गए। उसने जाकर सामने के दरवाजे पर दस्तक दी तो उसके पिता ने दरवाज़ा खोला और उसके अंदर जाने के बाद पीछे फिर से बंद कर दिया। पिता पुत्र को उस कमरे में लेकर आया जो उसका सिटिंग रूम था। पुत्र ने नौकरी से ताल्लुक रखती एक फर्जी कहानी उसे सुना दी जो उसने पहले से तैयार की हुई थी। वो कहता है कि पिता को उसकी कहानी पर यकीन आ गया था, लेकिन फिर भी उसने कहा था कि वो उसकी मरी हुई माँ से सलाह करने के बाद इस आखिरी बार उसकी मदद इस शर्त पर करने को तैयार था कि वो वापस तभी लौटेगा जब जिंदगी में कुछ बन जाएगा या फिर जब उसे बाप के मरने की खबर मिलेगी। ये माँ से मशवरे वाली बात बेटे के पल्ले तो नहीं पड़ी, लेकिन उसे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था, सो उसने हामी भर दी। फिर उसने आगे बताया कि मकतूल ने जेब से हजार के नोटों की गड्डी निकाली, उसके हवाले की और फिर सामने के दरवाजे से उसे वहां से रुखसत कर दी। उसके बाद वो ट्रक से लिफ्ट लेके बंदरगाह कैसे पहुंचा ये तो हमें मालूम ही है। क्या वो ये बात कबूल करता है? सुनील ने पूछा। हाँ करता तो है, लेकिन उसे झुठलाने की गुंजाइश रखे करता है। अगर हम इस बात पर एतबार लाएं कि वो कातिल नहीं है, वो अपने बाप को पीछे जिंदा छोड़कर आया था, तब तो उसे ये सारी बातें कबूल है, वरना कहता है कि वो हर उस बात से मुकर जाएगा जो उसे उसके खिलाफ जाती दिखाई देगी। जब केस कोर्ट में पहुंचेगा तो उसके वकील की भी उसको यही राय होगी कि पुलिस को दिए सारे बयान को वो भूल जाए और यही जिद पकड़े रहे कि उसने सोलर पॉइंट का रुख तक नहीं किया। बुधवार रात को वो पूरा टाइम अपने शिप पर ही मौजूद था। लेकिन जब नोट उसके पास से बरामद हुए हैं तो उसकी ये जिद चलेगी कैसे भला? सुनील ने पूछा। देखो, मुझे तो नहीं लगता कि चलेगी, लेकिन वो अपने बचाव के लिए जब कोई शातिर वकील पकड़ेगा तो वो कुछ ना कुछ रास्ता तो निकाल ही लेगा। बिगड़ी बात को बना के दिखाना तो डिफेंस लॉयर का खास काम होता ही है। ये बात बड़ी दूर की कौड़ी है माई बाप, मुझे तो एक ही बात में उसका बचाव दिखाई दे रहा है और वो इसमें कि वो वाकई सच बोल रहा है। प्रभु दयाल के चेहरे पर व्यंग्य भरी हंसी उभर आई। वो सच बोल रहा है, यानी लाख रुपए की वो रकम उसके बाप ने अपनी मर्जी से उसे दी थी और जब वो वहां से निकला तो उसका बाप जिंदा था। क्या नॉनसेंस है ये। अरे हुजूर, गरीब परवर, बंदा नवाज, ऐसे मामलों में कई बार वही बात सच निकलती है जिसके सच होने की कतई कोई गुंजाइश नहीं होती। अगर मुलजिम सच बोल रहा है तो उसकी एक बदकिस्मती और भी है जो उसका पुलंदा बंधवा के रहेगी। वो गरीब है, किसी करिश्मा कर दिखाने वाले वकील की फीस भला कैसे भरेगा वो? प्रभु दयाल मुस्कुराया और बोला, रिपोर्टर साहब, उसकी ये बदकिस्मती तो पहले ही दूर हो चुकी। उसे बिना ढूंढे, बिना कोशिश किए एक हमदर्द और मेहरबान मिल गया है, और वो है स्वरूपा निगम। वो मुलजिम की हर मदद करने के लिए तैयार है। कमाल है, मकतूल का वर्तमान वारिस उसके भूतपूर्व वारिस की मदद करने के लिए आगे आया है। सुनील ने हैरानी से प्रभुदयाल उसे घूरते हुए बोला, ये बात तुम्हें कैसे पता? अरे कृपा निधान, मैं खोजी पत्रकार हूँ, खोज करके निकाली है ये बात मैंने। तो तुम्हें ये जानकर हैरानी नहीं हुई मिस्टर सुनील कि मकतूल ने अपनी वसीयत तब्दील क्यों की? देखिए इंस्पेक्टर साहब, एक नालायक और निकम्मी औलाद से अपनी नाराज़गी जाहिर करने का ये भी तो एक तरीका है। प्रभुदयाल ने उसे घूरते हुए कहा, मेरी एक बात का बिना लिफाफेबाजी के जवाब दो। अगर मुलजिम समीर राजवंशी को अपने बाप की पुरानी वसीयत के बारे में मालूम हो लेकिन नई वसीयत की कतई कोई जानकारी ना हो, तो क्या ये अपने आप में कत्ल का एक बड़ा उद्देश्य नहीं है? वो बाप जो उसे रुला रुला के चार पैसे देता था, वो अगर मर जाता तो बेटा एक ही झटके में पूरी दौलत का मालिक नहीं बन जाता? तो फिर ये कत्ल का एक तगड़ा उद्देश्य हुआ कि नहीं? ज़रूर हुआ साहब, लेकिन इस खीर में एक मक्खी है, और वो मक्खी ये है कि पहली वसीयत तेरह साल पुरानी है। जिस औलाद के ऐसे नापाक इरादे हों, वो क्या उन पर अमल करने में तेरह साल लगाएगा? अरे तो पहले नापाक इरादे नहीं होंगे ना, पहले वो कत्ल करने का हौसला नहीं जुटा पाया होगा। आपके पास तो माई बाप हर ऑब्जेक्शन का तोड़ है। ऐसे तो आप ये भी कह सकते हैं कि कत्ल दूसरी वसीयत की वजह से हुआ। क्या मतलब? इंस्पेक्टर ने चौंक कर पूछा। दो मतलब हैं हुजूर, एक आपकी पसंद का और एक मेरी। आपकी पसंद का ये कि समीर राजवंशी को बाप की जुबानी नई वसीयत की खबर लगी तो वो आपे से बाहर हो गया। उसे ऐसा सदमा लगा कि उसने भड़क कर बाप पर वार कर दिया। और दूसरा मतलब ये कि स्वरूपा निगम से वसीयत करने वाले की मौत का इंतजार नहीं हुआ। बुधवार रात को समीर के सोलर पॉइंट से जाने के बाद वो पिछले दरवाजे से चुपचाप अंदर दाखिल हुई, क्योंकि चाबी उसके पास थी। फिर वो मकतूल के पास पहुंची और उसका काम तमाम कर दिया। लेकिन कत्ल कांटी से हुआ है, जो सेलर का औजार होता है। अरे तो कांटी सेलर लाया होगा ना वो समीर राजवंशी, वापसी में वो औजार पीछे छूट गया होगा या वो जानबूझकर छोड़ गया होगा। आ हा हा, और स्वरूपा निगम को पता था कि उसे वहां से वो कांटी हासिल हो जाने वाली थी। नहीं, वो घर से भी कोई इंतजाम करके आई होगी, लेकिन वहां उसने वो औजार पड़ा देखा होगा तो उसे वो ज्यादा बेहतर लगा होगा। अरे लेकिन मिस्टर सुनील, उसे वसीयत की खबर कहाँ थी और हो भी कैसे सकती थी? वसीयत की खबर तो इंस्पेक्टर साहब समीर को भी नहीं थी और हो भी नहीं सकती। जैसे आपने ये मान लिया कि समीर को पहली वसीयत की खबर थी, समझ लीजिए कि वैसे ही मैंने ये मान लिया कि स्वरूपा को दूसरी वसीयत की खबर थी। लेकिन वो इतनी सीधी साधी औरत है, लगता नहीं कि वो कत्ल कर सकती है।
और फिर अगर स्वरूपा कातिल है तो वो समीर की मदद के लिए आगे क्यों आना चाहती है? सुनील मुस्कुराया और बोला, ये एक स्टंट हो सकता है, आई वॉश, हकीकत की पर्दादारी, ताकि उसकी तरफ बतौर कातिल किसी का ध्यान ही ना जाए। तो इसका मतलब ये है कि तुमको समीर राजवंशी बेगुनाह लगता है? इंस्पेक्टर ने पूछा। देखिए इंस्पेक्टर साहब, हर शख्स तब तक बेगुनाह होता है जब तक वो गुनहगार साबित ना हो जाए। अच्छा, इस बात को छोड़िए, ये बताइए कि क्या आप वो वसीयत मुझे दिखा सकते हैं? प्रभुदयाल ने उसे वसीयत की फोटोकॉपी दिखाई। सुनील ने गहराई से उसका अध्ययन किया, फिर बोला, माई बाप, लगता है आपने वसीयत को गौर से नहीं पढ़ा है। अगर पढ़ा होता तो आपको पता होता कि स्वरूपा निगम जो मुलजिम की मदद के लिए आगे आई है वो उसकी दया और दरियादिली नहीं है, बल्कि वसीयत की एक क्लॉज के तहत उसकी लीगल ऑब्लिगेशन है। इसमें टेस्टेटर ने यानी वसीयतकर्ता ने स्वरूपा को अपना वारिस करार देते हुए उसके ऊपर ये शर्त लागू की है कि भविष्य में कभी भी कहीं भी उसके बेटे समीर राजवंशी पर अगर कोई गंभीर विपत्ति आएगी तो उसको उस मुसीबत से उबारने के लिए स्वरूपा को उसकी हर मदद करनी होगी। ये देखिए, यहाँ पर ये साफ साफ लिखा है, testator desires the legatee to extend every possible help to his son should he be threatened by any grave danger. अरे हाँ, मेरा तो वाकई इस लाइन की तरफ ध्यान नहीं गया था, इंस्पेक्टर ने थोड़ा शर्मिंदा होते हुए कहा। तो इसका मतलब ये हुआ कि स्वरूपा का समीर राजवंशी की मदद के लिए आगे आना उसका good deed of the day नहीं है, बल्कि उसकी मजबूरी है। सुनील ने बड़े ही संजीदा स्वर में कहा, देखिए इंस्पेक्टर साहब, मैंने आपकी सारी बातें सुनी, अब आप मेरी कुछ बातें ध्यान से सुनिए और उनके ऊपर गौर ज़रूर कीजिएगा। ये बताइए कि आप ये कबूल करते हैं ना कि पहली मंजिल की बेडरूम की खिड़की को किसी ने बाहर जाने का रास्ता बनाया था? बाहर जाने का ही क्यों, अंदर आने का रास्ता भी तो हो सकता है वो। इंस्पेक्टर ने अड़ियल स्वर में कहा, आपको बेटे की कहानी पर यकीन नहीं है इंस्पेक्टर, इसलिए जाहिर है आप उसे दाखिले का ही रास्ता बताएंगे। चलिए मान लिया कि वो उस रास्ते से अंदर दाखिल हुआ, खामोशी से मकतूल के सिर पर पहुंच गया। मकतूल को इस बात का पता नहीं चला क्योंकि उस वक्त सिटिंग रूम में रेडियो बज रहा था। अब कातिल कत्ल के बाद उसे बजता तो नहीं छोड़ गया होगा, उसने उसे ऑफ भी किया होगा। क्या रेडियो की ऑफ ऑन वाली नॉब पर कातिल की उंगलियों के निशान मिले हैं? नहीं, उसके ऊपर सिर्फ राजवंशी की उंगलियों के निशान थे। उन निशानों की कोई अहमियत नहीं है इंस्पेक्टर, क्योंकि जिस वक्त कातिल वहां आया उस वक्त रेडियो बजता हो ही नहीं सकता था। रेडियो के बजता होने की बात मुझे तब तक जंच रही थी जब तक मेरा ये ख्याल था कि कातिल दस बजे के बाद किसी टाइम मकतूल के सिटिंग रूम में पहुंचा था, लेकिन अब खुद मुलजिम का बयान ये कहता है कि वो आधी रात के करीब वहां पहुंचा था। अगर ये बात सच है तो रेडियो बजता हो ही नहीं सकता था, क्योंकि उस दूर दराज के इलाके में रेडियो ट्रांसमिशन रात को सिर्फ ग्यारह बजे तक ही आता है। ये बात तुम्हें कैसे पता? इंस्पेक्टर ने पूछा। मुझे हाउसकीपर सरस्वती जोशी ने बताया। फिर मैंने आगे पता किया तो पता चला कि ये बात सही है। तो हो सकता है मकतूल कुर्सी पर बैठे बैठे ऊँघ गया हो, इंस्पेक्टर ने कहा। जी हाँ, हो सकता है, लेकिन मैं ज़रा इस बात का दूसरा सिरा पकड़ना चाहता हूँ।
आप ये समझिए कि एक आदमी चिट्ठी लिखकर अपने बाप को खबर करता है कि फलां तारीख को फलां वक्त उसके पास पहुंचेगा, तो ऐसा आदमी पेड़ और खिड़कियां फांद कर क्यों अपने मेज़बान तक पहुंचना चाहेगा? अरे लेकिन वो कहता ही तो है कि उसने चिट्ठी लिखी थी, ऐसी कोई चिट्ठी बरामद तो हुई नहीं, तो हो सकता है उसने चिट्ठी ना लिखी हो। देखिए इंस्पेक्टर, बरामद ना होने से चिट्ठी का वजूद खारिज नहीं हो जाता। अक्सर लोग चिट्ठी पढ़ने के बाद उसे फाड़कर फेंक देते हैं। मकतूल ने भी ऐसा ही किया होगा। चिट्ठी के वजूद को जो बात साबित करती है वो ये है कि शनिवार को उसने इतनी हड़बड़ी में बैंक से एक लाख रुपया निकलवाया। मुकेश निगम कहता है कि शनिवार सुबह दस बजे के करीब डाकिए से मिलने के अपने डेली रूटीन पर वो अच्छे भले मूड में निकला था, लेकिन जब वापस आया तो बहुत ही परेशान था। तो अब परेशानी की वजह वो चिट्ठी ही तो हो सकती थी, और इसीलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि उसे खिड़की के रास्ते अंदर आने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि उसका बाप उसके आने के बारे में पहले से ही जानता था। इंस्पेक्टर ने कहा, तो तुम ये कह रहे हो कि वो मेहमानों की तरह से बाकायदा दरवाज़ा खटखटाकर अंदर गया और फिर वहां से रुखसत भी वैसे ही हुआ। मैं आपकी बात को समझ रहा हूँ इंस्पेक्टर कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं। कत्ल के बाद कातिल सामने के दरवाजे से रुखसत हो सकता था और इस तरह से दरवाजे का ऑटोमेटिक लॉक भी लग सकता था, लेकिन बाहर से अंदर वाली चिटखनी को नहीं लगाया जा सकता। और यही बात इस बात को सिद्ध करती है कि मुलजिम जो कह रहा है वो सच कह रहा है। जब वो वहां से गया उस वक्त मकतूल जिंदा था, उसी ने मुलजिम को बाहर भेजकर दरवाजे को लॉक किया था और अंदर से चिटखनी लगाई थी। तो अगर ऐसा था तो खिड़की और पेड़ वाले रास्ते का क्या मतलब हुआ? इंस्पेक्टर ने पूछा। अरे वही रूट ही तो किसी तीसरे आदमी के वजूद को साबित करता है। और आलाए कत्ल के बारे में तुम्हारा क्या कहना है मिस्टर सुनील? अरे हाँ, इस बात से याद आया, फायर प्लेस के पास में जो छड़ पड़ी थी, कृपाराम ने उसके भी कत्ल का औजार होने के बारे में कुछ कहा था। उसे भी टेस्टिंग के लिए लैब में भिजवाया गया था। क्या उसकी रिपोर्ट आ गई? हाँ आ गई। वो छड़ कत्ल का औजार नहीं था। कत्ल तो उस कांटी से ही किया गया है जो इमारत के करीब की पगडंडी पर मिली थी। उस पर लगे खून की भी जांच की गई है और वो मकतूल के ही ब्लड ग्रुप का है। बस यहीं पर तो एक और सोचने वाली बात सामने आती है इंस्पेक्टर साहब। अगर वो कत्ल समीर राजवंशी ने किया और वो कांटी भी उसी की थी, तो कत्ल के बाद वो उसे वहीं पर क्यों छोड़ गया? वो भी इस तरीके से कि वो बरामद होता ही होता। आप अच्छी तरह जानते हैं कि ऐसे केसों में मौका वारदात के आसपास के इलाके का तो मुआयना किया जाता है, लेकिन मीलों दूर तक कोई नहीं जाता। कातिल उस पगडंडी पर काफ़ी आगे निकल जाने के बाद अगर उसे फेंकता तो क्या वो कांटी बरामद होती? जरा सोचिए, वो कितनी दूर पैदल चला। पहले झेरी तक पहुंचने के लिए छः सात किलोमीटर, फिर लिफ्ट के लिए हाईवे तक पहुंचने के लिए चार किलोमीटर और और कत्ल का औजार उसने कहाँ फेंका? इमारत से मुश्किल से पचास गज दूर। क्यों भला? क्या उसका दिमाग खराब था? उसको फांसी पर चढ़ने का इतना शौक था? और इसीलिए मैं कहता हूं कि कत्ल समीर राजवंशी ने नहीं किया। आलाए कत्ल को किसी ने इश्तिहार की तरह से इस्तेमाल किया है, एक ऐसे इश्तिहार की तरह जिस पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है, कातिल इधर पाया जाता था। यानी सीधे सीधे शब्दों में कहूं तो कोई ऐसा है जो समीर को इस कत्ल में फंसाना चाहता है। और इसीलिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि केस के हर पहलू पर बड़े ही ध्यान से गौर कीजिए, फिर कोई थ्योरी बनाइए। इंस्पेक्टर कुछ देर तक कुछ नहीं बोला। सुनील ने फिर से कहा, अच्छा ये बताइए इंस्पेक्टर कि इस बारे में आपका क्या कहना है कि उस घर को भूतिया बताया जाता है? मैं भूत प्रेतों में कतई विश्वास नहीं करता हूँ, लेकिन मकतूल तो करता था। उसके बारे में जिस तरह की बातें हमें सुनने को मिल रही हैं, उससे तो लगता है कि वो खुद ही एक प्रेत था और अपनी बिरादरी में काफ़ी खुश था, उन प्रेतों की बिरादरी में जो उस घर में बसे बताए जाते हैं। अब आप ज़रा ये सोचिए इंस्पेक्टर साहब कि एक आदमी कहता है कि उसे कहीं से ऐसी आवाज़ें सुनाई देती हैं जिनका कोई साधन प्रत्यक्ष दिखाई नहीं देता। वो रूहों को बुला सकता है, उनसे बात कर सकता है, उसकी बीवी की आत्मा आकर उसे हुक्म और सलाहें देती है, तो इन बातों का कुछ तो मतलब होना चाहिए। मकतूल ने आखिरी वक्त में अपनी वसीयत क्यों बदल दी? सगे बेटे को विरासत से बेदखल करके किसी गैर को वारिस क्यों बना दिया? क्योंकि उसके अनुसार ऐसा करने का उसे हुक्म मिला था, और हुक्म किसने दिया था? उसकी मरी हुई बीवी ने। तो अब माई बाप, मेरा पर्सनल तजुर्बा ये कहता है कि जिस बात का जिक्र बार बार सामने आए उसकी ज़रूर कहीं ना कहीं कोई ना कोई हाजिरी होती है। तो ज़रा इस बात पर भी गौर फरमाइएगा कि मकतूल को सुपरनैचुरल से जो ये प्रेम था, क्या उसका उसके कत्ल से कोई रिश्ता हो सकता है? ज़रा सोच कर देखिएगा इस बारे में। इससे आगे की कहानी के लिए सुने सुरेंद्र मोहन पाठक के उपन्यास स्कैंडल पॉइंट का तीसरा भाग।